हमारे यहाँ जो ग्रॉस एनपीए था दो हज़ार आठ में इट वाज 2.3 परसेंट लेकिन मार्च 2018 में यही ग्रॉस एनपीए साढ़े ग्यारह परसेंट हो गया। IBC आने के बाद आज हम वापस जब मार्च 2023 की बात कर रहे हैं एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 हमारा एनपीए रेट जो है अभी 3.9 परसेंट पर है वापस। हम कंट्रोल में हैं। अब इसका इम्पैक्ट मैं कॉमन मैन पे बताता हूँ। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2019 में मतलब रादर आप ये समझ के चलिए कि सेकेंड हाफ ऑफ 2019 में कैलेंडर ईयर में जो कंपनीज की हालत ख़राब थी, जहाँ हमें लग रहा था कि शायद ये कंपनी तो अब लगता है इंसॉल्वेंसी में चली जाएगी, कोविड के बाद आज 2023 में उनमें से कुछ कंपनियाँ पोटेंशियल अक्वायरर्स बन गई हैं, जिसे हम रेजोल्यूशन एप्लीकेंट कहते हैं।
हम्म।
इतना उन्होंने देव डन सो वेल। अब जिस जो कंपनीज अक्वायर हुई हैं, भूषण स्टील को टाटा स्टील ने अक्वायर किया है, या फिर आप देखेंगे रुचि सोया को पतंजलि ने अक्वायर किया है, तो इसमें आप जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखिए, सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट देखिए। तो जब आपको एक नए अवतार में या कोई कंपनी आपको एक्वायर करके उसको फिर स्ट्रेंथन करती है, उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो जो तबका काम कर रहा है उस कंपनी में उन पे होता है।
हम्म। उसके ऊपर।
तो उसका एक सोशियो इकोनॉमिक बहुत इंपॉर्टेंट पॉजिटिव इम्पैक्ट है। नीरव मोदी की कंपनी में मैं जानता हूँ, इनफैक्ट कुछ प्लान्स है लॉन्ग टर्म, एटलीस्ट क्रेडिटर्स कुछ कोशिश कर रहे हैं कि जितना मैक्सिमम सैल्वेज कर सकें उसको सैल्वेज किया जाए ताकि बैंक्स को कुछ पैसा मिले वापस।
हम्म।
प्रोसीजर बहुत स्ट्रांगली फॉलो किया जा रहा है। And same is the case with Mallya. सवा तीन लाख करोड़ आपको आए हैं रेजोल्यूशन प्लान से, साढ़े नौ लाख करोड़ के आसपास आपको आए हैं प्री इंसॉल्वेंसी एडमिशन लेवल पे ही, तो ये तेरह लाख करोड़ तो आपको ये हो गए। कम से कम I don't have the numbers, but दो तीन लाख करोड़ आपको आए होंगे या डेढ़ दो लाख करोड़ आए होंगे लिक्विडेशन में जो कंपनीज गई, जहां एसेट्स बिक रही हैं, जो मैंने आपको नीरव मोदी की कंपनी का एग्जांपल बताया, जहाँ लोग ऑक्शन में खरीद रहे हैं, वो पैसा भी तो बैंक को ही आ रहा है।
हम्म।
2017-18 में हमारे बैंक्स जो थे करीबन थर्टी टू थाउजेंड ऑड करोड़ के लॉस पे चल रहे थे सत्रह अठारह में सारे बैंक्स। 2022-23 में to be more specific the figure is दो लाख बाईस हज़ार करोड़, एक two point two two lakh crore ये बैंक्स का प्रॉफिट है। India का बहुत सारा पैसा जो इंडियन बैंक्स ने दिया था बिजनेस के लिए, वो पार्क किया गया है अब्रॉड।
नमस्ते सर, कैसे हैं आप?
नमस्ते, बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
मैं बिल्कुल बढ़िया सर। Anant Merathia जी, थोड़ा इंट्रोडक्शन दे दीजिए सर अपने बारे में।
मैं एक corporate वकील हूँ पेशे से। corporate वकील मतलब ये नहीं है कि मैं सिर्फ Corporates के लिए ही हम काम करते हैं। Corporates मतलब ये भी होता है कि काफ़ी लोगों के इश्यूज़ Corporates के अगेंस्ट होते हैं, कंपनीज़ के अगेंस्ट होते हैं, उनके अगेंस्ट भी, कंपनीज़ के बिहाफ में भी हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो मेरा काम ज़्यादातर काम लिटिगेशन का है, मतलब कोर्ट्स का है। तो कंपनियों के जो मसले होते हैं या कंपनियों के जो विवाद होते हैं, इंटरनल डिस्प्यूट्स होते हैं मैनेजमेंट का, या फिर उनके कभी जब फाइनेंशियल चैलेंजेस होते हैं, इन सब चीज़ों पे मैं ज़्यादा फोकस करता हूँ। तो ये मेरा प्राइमरी एरिया ऑफ वर्क है, सो कॉर्पोरेट लिटिगेशन जिसे हम कहते हैं।
सर आपने बहुत बढ़िया पुस्तक लिखी है डिफ़ॉल्टर्स पैराडाइज लॉस्ट। तो ये जो हमारे इकोनॉमिक डिफ़ॉल्टर्स होते हैं, इनके लिए एक जो इनका जो साम्राज्य था, जो जिस तरीके से पहले काम करते थे, बिजनेस करते थे, वो काफ़ी तरीका अलग था। उसके बाद उसको थोड़ा कंट्रोल करने के लिए एक नया एक्ट लेके आया है 2016 में, जिसके बारे में हम बात करेंगे, IBC जिसको कोड बोलते हैं, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड। तो ये आम लोगों के लिए बताइए सर कि ये IBC कोड क्या है, क्योंकि जब हम बात करते हैं IBC की तो एक आ, बोला जाता है कि ये सबसे बड़े रिफॉर्म्स में से एक है जो इस सरकार ने लेके आए हैं। लेकिन जीएसटी जैसे है या डिजिटल पेमेंट्स का जो रेवोल्यूशन है वो काफ़ी मतलब दिखता है लोगों को कि ये मतलब बहुत अच्छा काम हुआ है। जीएसटी में भी कलेक्शंस बढ़ रहे हैं तो लोगों को लगता है कि हाँ अच्छा रिफॉर्म दिखता है। बट IBC एक ऐसा रिफॉर्म है जो इम्पैक्ट तो बहुत करता है लोगों को, लेकिन उनको दिखता नहीं है कि किस तरीके से करता है। तो हम आपसे समझना चाहेंगे कि IBC एक रिफॉर्म जो बोला जाता है वो क्यों है, और उससे पहले ये बताइए कि IBC क्या है, इसमें किस चीज़ के लिए लेके आया गया है ये और इसका फंक्शन क्या है।
ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा और इसका आई आपका जो पर्सपेक्टिव बहुत सही है कि कुछ चीज़ें बहुत एविडेंटली दिखती हैं, यूपीआई का जो रिफॉर्म है या फिर आपके जीएसटी का है। अब जो सेक आपका पहले जो सवाल था कि IBC का क्या रिफॉर्म है, उसका हम बाद में देख नेक्स्ट मैं जवाब दूंगा, लेकिन पहले क्यों ये लाया गया, क्या था, क्या इश्यूज़ थे या इसकी क्यों ज़रूरत पड़ी, I think वो हमें थोड़ा समझना ज़रूरी है। थोड़ा इसमें हमें समय के पीछे जाना पड़ेगा। आप जब देखें कि सेवेंटीज़ एटीज़ के बाद जब इंडियन बिजनेसेस थोड़े खुलने लगे, ओपन अप होने लगे, एक्सपेंशन मोड में आए, थोड़ा economy ने अपने आप को थोड़ा संभाला if I may से एटीज़ के आसपास, जब लिस्टेड कंपनियाज होने लगी एंड चीज़ें हुई, तो फिर 91 में ऑब्वियसली तो सबसे बड़ी चीज़ हुई जो लिबरलाइजेशन हुआ, रिफॉर्म्स हुए। उसके बाद फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया देश में, बहुत कंपनीज ओपन अप हुई, फॉरेन का पैसा आया, जॉइंट वेंचर्स हुए। करीबन अर्ली टू थाउजेंड्स में बिजनेसेस को एक तरह से बूम मिल गया था, तब तक एक बेस सेट हो चुका था, बिजनेसेस को बूम मिल गया था।
हम्म।
उसके बाद कहीं ना कहीं जहाँ जहाँ तक मेरी समझ जाती है 2003, 4, 5 के आसपास, राइट अप टू 2009-10, बहुत सारे बिजनेसेस को एक्सपेंशन की, उन expansion is part of normal business. Her business चाहता है, हर बिजनेसमैन चाहता है कि मैं अपने बिजनेस को बढ़ाऊं, एक्सपैंड करूं।
हम्म।
उसके ऑब्वियसली बेनिफिट्स भी होते हैं कि मेरी अल्टीमेट कॉस्ट लो हो जाएगी, मैं किसी नए जोग्राफिक लोकेशन में चला जाऊंगा एंड ऑल ऑफ दैट। इस छः सात साल की जो हमारी जो ग्रोथ की जो हंगर थी यार, समझ लीजिए सात आठ साल की, इसके बीच में बहुत सारे कंपनीज को लोन्स दिया गया बैंकों के through, public sector bank, private sector bank, सबने लोन्स दिए।
हम्म।
लोन की जो रिक्विजिशंस होती थी आ, उनको बैंक्स बैंक्स का काम होना चाहिए था उस समय आइडियली कि उनको स्क्रूटनाइज करे, उनको ठीक से देखे, उनमें मेरिट है या नहीं।
हम्म।
मैं सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ, मैं टेक्निकल्स में नहीं जा रहा हूँ। टेक्निकल्स में अगर हम थोड़ा जाते हैं तो वैल्यूएशन, जैसे कंपनी का, कंपनी ने अगर हज़ार करोड़ मांगा है तो क्या उस प्रोजेक्ट में हज़ार करोड़ का लागत है, क्या उसकी फ्यूचर क्या ग्रोथ स्टोरी है, उसके क्या प्रोजेक्शंस है, इन सब चीज़ों को समझना था।
हम्म।
मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एक बैंक का बेसिक कायदा होता है, आप और मैं जब एक गाड़ी खरीदने जाते हैं, दस लाख की गाड़ी खरीदते हैं, तो बैंक हमसे कम से कम पचास पेज की सिग्नेचर्स लेता है आज भी, और वो गाड़ी को भी प्लेज करा लेता है जिसकी वैल्यू एक्चुअली दस लाख से ज़्यादा है, या जो भी गाड़ी की जो पूरी प्राइस है वो तो गाड़ी प्लेज्ड है। और अगर आप आधा चुका के भी अगर डिफ़ॉल्ट होती है तो बैंक गाड़ी उठा के ले जाती है। ये आई थिंक कॉमन है, ये ये कॉमन आप लोग समझ पाएंगे इस एग्जाम्पल को। अब इसको आप लेके जाइए corporate के कॉन्टेक्स्ट में, वही दो हज़ार चार पाँच के कॉन्टेक्स्ट में। अगर हज़ार करोड़ का लोन दिया गया तो क्या बैंक ने हज़ार करोड़ की कोलैटरल रखी या उससे ज़्यादा की कोलैटरल रखनी चाहिए थी कि अगर कल खुदा ना खास्ते कुछ उन्नीस इक्कीस हो जाता है तो हम किस चीज़ से अपने पैसे को रिकवर करेंगे। तो इस टाइप के बहुत सारे फ्लॉज थे सिस्टम में जो आ, लोगों ने जिसका मिसयूज़ किया। जो आपने बोला डिफ़ॉल्टर्स का एक साम्राज्य था, वो साम्राज्य इसलिए हुआ क्योंकि उनको मालूम था कि हमें चुकाना तो है ही नहीं, हमें लोन मिल ही रहे हैं एक कुछ ना कुछ फेवरेटिज्म के हिसाब से।
हम्म। तो ये एक माइंडसेट था उस टाइम पे।
माइंडसेट बहुत क्लियर था कि हमें लोन मिल रहा है, होगा तो चुका देंगे, देख लेंगे क्या कैसे क्या करना है। और जितने की ज़रूरत थी, अगर हज़ार करोड़ का जो मैं एग्जांपल बोल रहा हूँ, अगर एप्लीकेशन लगी है तो हो सकता है एक्चुअल रिक्वायरमेंट तीन से चार सौ करोड़ ही होगी, या हो सकता है पाँच सौ करोड़ हो, या फिर कई बार ये भी होता है कि हज़ार करोड़ की रिक्वायरमेंट है, आपको हज़ार करोड़ सैंक्शन हो गए, लेकिन आपने प्रोजेक्ट में लगाया पाँच सौ करोड़, बाकी पाँच सौ करोड़ आपने या तो जिसको अगर सिंपल लैंग्वेज में अगर हम कहें तो आप कोई बड़ा सट्टा खेल गए बिजनेस में, आपने कुछ फॉरवर्ड ट्रेडिंग कर ली, कुछ वैसा अपने अपने एक्सपोजर से ऊपर लेवल से ऊपर एक्सपोजर कर दिया, कुछ यहाँ
हम्म। तो ये तो इलीगल होगा ना, मतलब अगर वैसे देखा जाए कि अगर आप जिस चीज़ के लिए लोन ले रहे हो अगर उसमें नहीं लगा के डाइवर्ट कर रहे हो फंड्स को, तो ये इट इज़ इलीगल, right?
बिल्कुल इलीगल है। और इसके बहुत सारे केसेस अब चल रहे हैं कि diversion of monies taken for a particular purpose और उसको यूज़ किसी और पर्पस के लिए किया गया। तो कई जगह तो ये हुए कि जब लोन्स लिए गए, कुछ हद तक तो प्रोजेक्ट में लगाया गया, काफ़ी हद तक उस पैसे को किसी और लोन को चुकाने में यूज़ किया गया, काफ़ी केसेस में ये भी रहे हैं कि उन लोन्स के पैसे से प्रमोटर्स ने बाहर कुछ एसेट्स खरीद लिए India के बाहर, India के अंदर, ऑफ शोर सिस्टम्स हैं।
हम्म।
देखिए corporate में आपको आराम से आप ग्रुप ऑफ कंपनीज बना सकते हैं, वेब बना सकते हैं, तो ये सब चीज़ें बहुत ईजिली हो रही थी और उस टाइम ऐसे चेक्स नहीं थे, बैलेंसेस नहीं थे। और ये भी उनके मन में डर इसलिए नहीं था कि जो पुराने जो सिस्टम्स थे रिकवरी के, अगर चलिए आज हिम्मत क्यों हुई उनकी 2003 4 5 के रेंज में जो उस फेज़ में क्यों इतनी हिम्मत हुई, इसलिए हुई हुई कि उनको मालूम था कि इसके हमारा लीगल सिस्टम बहुत वीक है, क्या कर लेंगे ये लोग, लीगल सिस्टम क्या कर लेगा, डेट पे डेट पड़ेगी।
हम्म।
जो एक एक मेंटल ब्लॉक है, एक मेंटल लोगों का ये है कि सर कोर्ट जाएंगे तो 10-20 साल तो लग ही जाएंगे, डेट पे डेट पड़ेगी। वो इसलिए क्योंकि हमारा जो इसके पहले कानून आया था B I F R, Board of Industrial Financial Reconstruction, sick companies का एक्ट था। उस टाइम तो इतना था कि कंपनी अगर थोड़ी सी फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में चली जाए, सिक कंपनी हो जाए एटीज़ में, तो आप बी I F R में जाइए, एक रजिस्ट्रेशन करा लीजिए और आपको एक मॉरेटोरियम वर्ड है, बोलने का मतलब ये है कि बेसिकली आपको एक रिलीफ मिल जाती है, आपके अगेंस्ट जितने भी रिकवरी केसेस चल रहे हैं सबको स्टे मिल जाता है।
हम्म।
तो लोग लोगों ने उसका बहुत आराम से मिसयूज़ किया।
हम्म।
एक बस टोकन नंबर लेके बैठ गए, फाइल नंबर लेके बैठ गए, ना तो बी I F R में आगे बढ़ रहे हैं। बी I F R का मतलब था रिहेबिलिटेशन ऑफ कंपनीज, तो सिक कंपनी है उनको रिहेबिलिटेट करो उनको। सो इंटेंशन थी गवर्नमेंट की एटीज़ में भी, सोच थी, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन एक्सट्रीमली पुअर, मेंबर्स नहीं होते थे, जजेस नहीं होते थे, परफॉर्मेंस बहुत पुअर था। जो दूसरे फोरम्स बने, debt recovery tribunal, debt recovery forums, उनके परफॉर्मेंस बहुत स्लो थे और ओवरऑल रिकवरी मैकेनिज्म हमारे यहाँ बहुत वीक था।
हम्म।
जो हाई कोर्ट में भी कंपनी चाहती थी वाइंडिंग अप वगैरह के लिए बीस बीस साल, दस साल। जब लोगों को समझ में आया कि यार I am I am the king, मुझे पैसा मिल गया, चुकाना है नहीं, तो डेफिनेटली एक
हम्म। तो इसमें तो सर बैंक भी थोड़ा हिचकिचाते होंगे ना कि यार अगर पैसा दे रहा हूँ तो एक मतलब कहीं ना कहीं ये तो फैक्टर इन होता ही होगा कि ये पैसा तो नहीं मिलने वाला है, आ, और उसकी वजह से उनका जो मतलब इन्वेस्टमेंट करने का या लोन देने का जो हेजिटेशन है that indirectly impact और not indirectly but directly impacts the growth of the country also, right? कि अगर बैंक्स लोन नहीं देंगे क्योंकि उनको पता है कि बैड बिजनेस प्रैक्टिसेस की वजह से they will not repay the loan, तो उससे तो वो लोन देना बंद कर देंगे या थोड़ा देंगे ताकि उनकी बुक्स मेंटेन रहें अच्छे से, या फिर वो आ, कम लोन देंगे, तो उससे तो इम्पैक्ट हो रहा है क्योंकि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी। और मैं गलत हूँ?
मैं आपको इसका बिल्कुल जवाब देता हूँ। एक्चुअली जो आपने बोला वो सही है, लेकिन लोन्स, आपका जो सवाल था कि बैंक्स हिचकिचाएंगे, ये जो हो रहा है ये अब हो रहा है पिछले तीन चार पाँच साल में, जब बैंक्स ने रियलाइज़ किया कि हमने कितनी बड़ी गलती की उस समय अनाप शनाप लोन दे के, बिना कोई सिस्टम के, बिना चेक्स एंड बैलेंसेस के।
हम्म। हम्म।
और देखिए मैं ज़्यादा तो इसमें नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन आप भी सब सब लोग जानते हैं, जो आपकी ऑडियंस है वो भी जानती है कि फेवरेटिज्म थी, कॉल्स आ जाते थे, लोन सैंक्शन हो जाते थे, बैंक ऑफिशियल्स का भी फ़ोन बैंकिंग जो बोला जाता है, तो आ, ये भी था।
वो phone a friend, phone banking जो बोला जाता है,
और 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 कुछ जगह ऑफिशियल्स भी इन्वॉल्व होते थे जो बाद में अब अब अल्टीमेटली स्क्रूटनी में आ रहे हैं, चल रहे हैं, पार्ट ऑफ प्रोसीडिंग्स हो रहे हैं।
और ये सब private as well as public banks दोनों में होता था।
दोनों में हुआ है सर, ऐसा नहीं है कि खाली पब्लिक में हुआ है, दोनों में हुआ है। तो ये जो पूरा जो मेस होता चालू होते गया, जिसको फाइनेंशियल मेस हम बोलते हैं, इसके चलते जो आपने एक बात बोली कि बैंक्स अपने बुक्स को क्लीन रखना चाहेगा, ये सब कल्चर हमारे यहाँ था नहीं। इनफैक्ट अगर आप देखें पहले हमारे यहाँ जो ग्रॉस एनपीए था दो हज़ार आठ में इट वाज 2.3 परसेंट,
हम्म। वाह, काफ़ी अच्छा था।
अच्छा था 2008 में। उसका मैं कुछ हद तक बोलूँगा कि एक्चुअली 96 से 2004, 96 से 98 और फिर मोर इंपॉर्टेंट 98 टू 2004 जो सरकार थी, उन्होंने कुछ हद तक चीज़ों को सुधारा, उनको कंट्रोल में लाए।
हम्म।
उसके पहले भी लिबरलाइजेशन के बाद कुछ देश को बेनिफिट हुआ, लेकिन मार्च 2018 में यही ग्रॉस एनपीए साढ़े ग्यारह परसेंट हो गया। अब 2018 आई बी हाँ दस साल में।
मार्च, अच्छा, दस साल में।
तो आप सोचिए क्या ये जो एनपीए जो साढ़े ग्यारह percent is extraordinarily bad.
हम्म।
मतलब आपको मालूम है कि आपकी लोन बुक का सौ रुपये का दिया हुआ सिर्फ आपको एटी एट रुपीज़ या eighty eight point five rupees मिलने वाला है, ये तो गारंटीड है कि आपको साढ़े ग्यारह रुपये तो नहीं मिलेगा। ये बैंक्स की हालत थी। जब आपका N P A rates high होता है, इसका मतलब क्या है कि बैंक उस पैसे को राइट ऑफ कर रहा है।
हम्म।
IBC आने के बाद आज हम वापस जब मार्च 2023 की बात कर रहे हैं, एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस, हमारा एनपीए रेट जो है अभी 3.9 परसेंट पर है, वापस हम कंट्रोल में हैं। अब इसका इम्पैक्ट मैं कॉमन मैन पे बताता हूँ।
हम्म।
जब बैंक राइट ऑफ करता है लोन्स तो अल्टीमेटली नुकसान बैंक के बैलेंस शीट पे होता है, बैंक्स लॉसेज में जाते हैं, उसका अगर आप शेयर होल्डर तो आपको वैसे नुकसान होगा, या फिर जो बहुत एविडेंट ये होता है कि बैंक की दरें बढ़ती हैं तो आपके लोन्स एक्सपेंसिव हो जाते हैं एज अ कॉमन मैन, या फिर एज अ बिजनेस भी जब आप लोन लेते हैं as an S M E, M S M E, आपके लोन्स एक्सपेंसिव हो जाते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये ज़रूरी था कि एक क्लीनअप की ज़रूरत थी जो फाइनेंशियल मेस हो रहा था।
हम्म।
दूसरा एक इशू ये भी था इस दौरान IBC आने के पहले एक कॉन्सेप्ट चल रहा था जिसे हम बोलते हैं एवरग्रीनिंग ऑफ लोन्स।
हाँ।
बैंक को मालूम है कि अल्टीमेटली ये कंपनी अब अब इसमें कोई उतनी दम नहीं है, हमने गलती कर दी 2005, 6, 7, 8 में लोन दिया। चलिए मैं उनको 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस जो आया था उसका बेनिफिट ऑफ डाउट कुछ कंपनीज को आप दे सकते हैं।
हम्म।
2008-9 में फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, उसके चलते कुछ कंपनीज ने हिट ली है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये भी बोलना गलत होगा कि that is the only reason या उसके अंदर आप शेल्टर ले लीजिए, क्योंकि 2008-9 के क्राइसिस में India पे उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ा था जितना वेस्टर्न वर्ल्ड पे था।
अच्छा।
2008 में मैं Singapore में रहता था तो मुझे एग्जैक्टली मालूम है कि Singapore में कैसे लोग रोज़ जॉब्स खो रहे थे और क्या हो रहा था।
हम्म।
सो, मैं खुद उस पार्ट का एक एक you know एक हिस्सा था उस इस इकोसिस्टम का। लेकिन India में उतना इम्पैक्ट नहीं था।
हम्म।
हमारी economy शुरू से ही एक रीजनेबल लेवल पे सेल्फ सफिशिएंट रही है। अब तो खैर बहुत बेटर हो गई है पिछले नौ साल में। आप देख रहे हैं कि यूक्रेन और इन वॉर्स में हमारा उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है, we are still growing strong.
हम्म।
तो ये इश्यूज थे। और एवरग्रीनिंग में क्या होता था, बैंक को मालूम है कि इकतीस मार्च को मुझे अपनी बैलेंस शीट क्लीन रखनी है, तो उन्होंने ही लोन थोड़ा और सैंक्शन कर दिया, इंटरेस्ट को टेक केयर कर लिया, तो ताकि प्रमोटर ने इंटरेस्ट वापस दे दिया उसी पैसे से, ताकि बैंक के बैलेंस शीट पे क्लीन रह रहा है लोन।
हम्म।
लेकिन अल्टीमेटली आप क्या कर रहे हैं, आप उस प्रॉब्लम को बलून कर रहे हैं, बलून कर रहे हैं, उसको कभी ना कभी तो बबल को बस्ट करना ही है।
सही बात।
तो इसलिए एक ऐसे कानून की ज़रूरत थी जो डिफ़िकल्ट हो, टफ हो, रिफॉर्मिस्ट हो।
हम्म।
देखिए रिफॉर्म आप किसको बोलते हैं? आप अगर आप इसको बोल सकते थे it is another law which is making things progressive या वैसा कुछ। रिफॉर्म या ट्रांसफॉर्मेशन तभी होता है जब आप कोई ऐसी चीज़ लेके आते हैं which is a bit difficult, tough.
हम्म।
कुछ मैं मानता हूँ उसके कोलैटरल डैमेजेस हम वो भी डिस्कस करेंगे, लेकिन हाँ इसकी ज़रूरत थी। If not for this law, मेरा ये बिलीफ है कि शायद हमारी economy एक बहुत ही ख़राब स्थिति में होती, जैसे और कुछ हमारे नेबर देश की आज इकोनॉमीज़ हैं।
और ख़ासकर उस कॉन्टेक्स्ट में जब समझें कि दो साल हमने कोविड में जितना इकोनॉमिक इम्पैक्ट ख़राब हुआ, उसके कॉन्टेक्स्ट में देखें तो आज अगर हम जैसे जो इन्फ्लेशन हो रहा है और वो सारी प्रॉब्लम्स जो वेस्ट कंट्रीज़ में, कुछ कंट्रीज़ में बहुत ख़राब सिचुएशन है, हम शायद वहीं पे होते आज अगर ये बैंक क्लीनअप जो दस साल का प्रोसेस है वो शुरू ना हुआ होता तो।
हम उनसे भी ख़राब स्थिति में होते सर।
हम्म।
इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि 2014 में जब ये ये सरकार आई, मोर और लेस हम उस टाइम फ्रेजाइल फाइव इकोनॉमीज़ में थे। आज हम आइडियल टॉप फाइव में आ रहे आ, आ चुके हैं नौ साल में। और इन्फ्लेशन, हाँ, we would have been very badly hit. GDP की हमारी ग्रोथ रेट सस्टेन्ड है, हमारे बिजनेसेस अच्छे चल रहे हैं, एम्प्लॉ ठीक है, आप देर आर सर्टन पैरामीटर्स जहाँ हमेशा एक डिबेट चलती है unemployment versus employment and this and that, उस पर हम नहीं जा रहे हैं, हम प्योर इकोनॉमिक इश्यूज पे बात कर रहे हैं।
हम्म।
Definitely we are much better. आप देखिए economy रेजिलियंट है। मैं आपको ग्राउंड लेवल पे बताता हूँ। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2019 में, मतलब रादर आप ये समझ के चलिए कि सेकेंड हाफ ऑफ 2019 में, कैलेंडर ईयर में जो कंपनीज की हालत ख़राब थी, जहाँ हमें लग रहा था कि शायद ये कंपनी तो अब लगता है इंसॉल्वेंसी में चली जाएगी, कोविड के बाद आज 2023 में उनमें से कुछ कंपनियाँ पोटेंशियल अक्वायरर्स बन गई हैं, जिसे हम रेजोल्यूशन एप्लीकेंट कहते हैं।
हम्म।
इतना उन्होंने देव डन सो वेल कि आज उन्होंने अपने ये भी क्लीन अप कर दिया है, पुराना नुकसान भी ठीक है, वो सेक्टोरल है, कुछ कुछ सेक्टर्स में ये बेनिफिट आया है कि they have become, they are doing so well. Steel की कंपनियां हैं, they are today doing so well that they are acquiring companies.
हम्म।
So ये हमने सोचा भी नहीं था।
हम्म।
और गवर्नमेंट ने भी कोविड में द इकोनॉमिक एस्पेक्ट जो है, जो लॉ और इकोनॉमिक्स का जो, जो मिलन है, कोविड के टाइम पे I think the government handled it very well. जैसे IBC को उन्होंने सस्पेंड कर दिया एक साल के लिए।
हम्म।
उन्होंने कहा कि जो डिफ़ॉल्ट्स आपके 2025 मार्च 2020 से 25 मार्च 2021 के बीच में हो रहे हैं, अगर डिफ़ॉल्ट इस पीरियड में होता है तो आपको इंसॉल्वेंसी की आपकी IBC लागू नहीं होगी आप पे,
Which is very good,
which is good for उस समय के लिए it was good because definitely it was helping.
क्योंकि Very difficult situation था उसमें, जो नहीं भी होना था डिफॉल्ट वो भी कई चीज़ें हुई होंगे।
वो भी कई चीज़ें हुई।
हाँ।
लेकिन अब इसका अब ये भी एक, अब इसका हम बैक साइड, एक, एक फ्लिप साइड देख रहे हैं कि बहुत सारी कंपनीज जो अब कंटिन्यूअस डिफ़ॉल्ट कर रही हैं कन्वीनियंटली, तो फिर उसके बाद भी वो उसी का फ़ायदा ले रही हैं 2020-21 का।
हम्म। आ, फायदा उठाने की कोशिश।
तो यहाँ कुछ अब लेकिन कुछ जजमेंट्स, हाँ, लेकिन कुछ जजमेंट्स अब ऐसे आए हैं कि अगर जहाँ कंटिन्यूस डिफ़ॉल्ट है, अगर कॉन्सिक्वेंट डिफ़ॉल्ट भी है तो आप जा सकते हैं।
हम्म।
लेकिन वो एक अलग वो लीगल सब्जेक्ट, लीगल डिबेट हो जाता है कि is that 1 year पर डिफ़ॉल्ट ओनली, हाँ, केस बाय वो भी है।
वो तो केस बाय केस बेसिस पे आप एनालाइज कर सकते हो। बिल्कुल।
लेकिन हाँ, कोशिश ज़्यादातर की जा रही है कि अगर डिफ़ॉल्ट उस पीरियड में है तो नहीं, वो कभी वो कंपनी इंसॉल्वेंसी में जा ही नहीं सकती है। जो कि पर्सनली मैं इस, इस मेरी, मेरी राय है कि गवर्नमेंट ने परमानेंट इम्यूनिटी नहीं दी है।
बिल्कुल।
गवर्नमेंट ने एक उसने स्टॉप गैप अरेंजमेंट किया कि सर एक साल में अभी जो हमने एक अनफोर्सिन क्राइसिस देख रहे हैं हम लोग, आपको हम ये रिलीफ देते हैं। उन्होंने एक बड़ा चेंज और लाया, जो कंपनी को आप ढकेल सकते थे इंसॉल्वेंसी में 1 लाख रुपए के थ्रेशोल्ड पे, 1 लाख के डिफ़ॉल्ट पे, उसको 1 करोड़ किया गया।
हम्म।
तो पहले बहुत सारी एमएसएमई कंपनी जो हमारे देश का बैकबोन है, thirty eight, thirty nine percent G D P आती है एमएसएमई से, तो वो जा रही थी इंसॉल्वेंसी में, तो उसको भी एक बहुत बड़ी आई वुड से एक दे गॉट सेव्ड, क्योंकि अब 1 करोड़ तो आपको या तो कोई आपका बड़ा क्रेडिटर होगा जिसने आपको कोई मटेरियल सप्लाई किया या गुड सप्लाई किया जैसे भी, या फिर कोई बैंकर होगा।
हम्म।
तो ये कुछ दो, ये दो सिग्निफिकेंट चेंजेस हैं, ऐसे बहुत सारे चेंजेस हैं जो इस लॉ में भी लाए गए। So time to time government ने इस लॉ को बहुत इवॉल्व हुआ है। आई मीन गवर्नमेंट ने भी चेंजेस लाए हैं,
कंटिन्यूअस प्रोसेस है ये।
कंटिन्यूस प्रोसेस है, अमेंडमेंट्स आ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट बहुत सारी चीज़ों में क्लैरिटी दे रहा है, टाइम एंड अगेन चीज़ों को किया जा रहा है। तो इट इज़ अ रिफॉर्म जो आपको, जब आप बोल रहे हैं कि इससे इस, ये दिखता क्यों नहीं है, मैं आपको बताता हूँ इसमें इस कहाँ दिख सकता है। मैं 3-4 कंपनी से अपना नाम लूँगा।
आप जेपी इंफ्रा देख लीजिए, बीस हज़ार होम बायर्स को अल्टीमेटली एक होप है कि एक रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव हुआ है, उनको उनके घर मिलेंगे, तीन साल में मिलेंगे, चार साल में मिलेंगे, जो भी रेजोल्यूशन, जो भी प्लान जो बना है, जो जिसका मोहर लगाई है जो कोर्ट ने, जिसे हम एनसीएलटी कहते हैं, तो उसके हिसाब से उनको वो बेनिफिट मिलेगा, उनको वो घर मिलेंगे।
हम्म।
मैं नहीं बोल रहा हूँ कि होम बायर्स के लिए insolvency is the ideal mechanism या उसमें करना चाहिए, उसके अपने प्रोज एंड बहुत सारे कॉन्स हैं। स्पेशली जैसे कुछ सेक्टर्स में होता है ना कि लैंड ओनर कोई और है, लीज लैंड है, गवर्नमेंट लैंड है, वो एक कॉम्प्लेक्सिटी है, लेकिन बेनिफिट बीस हज़ार लोगों को उनके घर मिलने की एटलीस्ट आशा है, क्योंकि उसके पहले कोई क्लैरिटी नहीं थी क्या होने वाला है।
हम्म।
फिर आप देखिए फॉर एग्जांपल, अब जिस जो कंपनीज अक्वायर हुई हैं, भूषण स्टील को टाटा स्टील ने अक्वायर किया है, या फिर आप देखेंगे रुचि सोया को पतंजलि ने अक्वायर किया है, तो इसमें आप जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखिए, सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट देखिए, कंपनीज जो बंद होने के कगार पे थी, जिनके मैनेजमेंट्स, देखिए जब मैनेजमेंट पे तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार करोड़ का लोन होता है, तो ये बात बहुत ओपनली पब्लिक या मीडिया में शायद नहीं आती है, लेकिन फिर एम्प्लॉयज़ की सैलरीज डिलेड होने लग जाती है, जो मैनेजमेंट लेवल एम्प्लॉयज़ है, जो एकदम नीचे लेवल पे काम कर रहे हैं, उनको भी डिलेड पेमेंट्स मिलते हैं, रिड्यूस्ड पेमेंट्स मिलते हैं। तो जब आपको एक नए अवतार में कोई कंपनी आपको एक्वायर करके उसको फिर स्ट्रेंथन करती है, उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो जो तबका काम कर रहा है उस कंपनी में उन पे होता है।
हम्म। उसके ऊपर।
तो उसका एक सोशियो इकोनॉमिक बहुत इंपॉर्टेंट पॉजिटिव इम्पैक्ट है कि फिर पीपल फील मोर सिक्योर कि हाँ नहीं ठीक है, मेरी जॉब भी बची, मैं इस कंपनी में एम्प्लॉयड भी हूँ, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म। तो थोड़ा सा प्री 2016 कुछ एग्जांपल्स के थ्रू, क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा आसान रहता है लोगों के लिए समझना, कुछ एग्जांपल्स आप दे सकें। जैसे भूषण स्टील का बहुत बड़ा एक वो था, और नीरव मोदी का केस आया था, उसे उसके माल्या का भी केस था। तो ये कुछ एग्जांपल्स आप समझा सकते हैं लोगों को कि एग्जैक्टली केस में हुआ क्या था, कि कहाँ पे दिक्कत आई थी। फिर हम IBC के थ्रू समझेंगे कि ये अब प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गई है, या इस ये एस्पेक्ट सॉल्व हो गया है, ये एस्पेक्ट सॉल्व नहीं हुआ है। उस सेंस में थोड़ा अगर आप केस स्टडीज़ के थ्रू समझा सकें कि प्रॉब्लम्स एज अ बिजनेस को अगर स्टडी किया जाए तो क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी।
ठीक है, तो आपने जैसे नाम लिया किंगफिशर, नीरव मोदी और एक आपने और नाम भूषण स्टील।
भूषण स्टील।
चलो भूषण स्टील की बात करते हैं पहले। तो भूषण स्टील की जो कहानी है कि ऑफकोर्स उनका राइज था, वो जो भी they were doing very well, so एक टाइम था they were doing very well. मैं डिटेल्स में नहीं जाऊंगा क्योंकि वो फिर देखिए it becomes personal on the this thing, but company के एक्सपेंशन प्लान्स के लिए कंपनी ने पैसा उधार लिया।
कुछ ऐसे चेंजेस आए, कुछ रेगुलेटरी चेंजेस आए 2008-9 में, कुछ क्राइसिस भी हुई। उसके बाद कंपनी का जो डेट जो था वो बढ़ता चला गया। तो एक तो कंपनी के एक्सपेंशन प्लान्स जो कंपनी ने लिए वो फेल हुआ। सो जो डेट था उसी टाइम पे अगर कुछ कंट्रोल मेजर्स किए जाते तो शायद वो अच्छा होता। लेकिन क्या होता है, बिजनेसमैन जब एक एक पस, एक any any business person, I am not specific to Bhushan group, but any business person जो हम अभी भी देखते हैं प्रमोटर, उसको लास्ट तक एक ये होप रहता है, जो कि एक अच्छी चीज़ भी है।
हम्म।
ये एक बहुत डबल एज सोर्ड है, नहीं तो आप आंतर आप तो एंटरप्रेन्योरशिप को मार देंगे इस देश में, उस स्पिरिट को मार देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उनको वो होप रहती है कि नहीं हम हम निकाल लेंगे, हम सर्वाइव कर लेंगे, हम रिवाइव कर लेंगे। तो वो उन्होंने कोशिश की कि नहीं हम अपना मैन्युफैक्चरिंग को और बढ़ाएं, उसको चीज़ों को बेटर करें, अपनी कैपेसिटी बढ़ाएं, लेकिन वो हुआ नहीं। और फिर चालू हुआ एवरग्रीनिंग का प्रोसेस जो हमने डिस्कस किया पहले, उसको लेके अल्टीमेटली जो डेट था भूषण स्टील का, that got ballooned into thousands of crores.
हम्म।
I think if I am not wrong, Bhushan steel का मेरे ख्याल से पच, पचास हज़ार करोड़ का या साठ हज़ार करोड़ का कुछ डेट अल्टीमेटली हुआ।
हम्म।
तो अब इसको आप क्या करते हैं, अब जब जब प्री इंसॉल्वेंसी की बात करें तो ये प्रॉब्लम तो थी। टिपिकल मैकेनिज्म क्या होता है कि बैंक्स डीआरटी में जाते, ऑक्शन करते एसेट्स को, ये सब होता। पूरी कंपनी को अक्वायर करने का कोई कॉन्सेप्ट ऐसा था नहीं। IBC अगर आप इसको निकाल दें तो या तो कोई कंपनी इसकी एक्विजिशन करती, प्राइवेट एक्विजिशन होती, वन ऑन वन डील। कोई भी प्रमोटर जनरली ये एक्सेप्ट ही नहीं करेगा कि मैं अपनी कंपनी को अपने हाथ से निकलने दूंगा। हम ये आज भी देखते हैं, ऑफिशियली लिटिगेशन पे देखते हैं, ऑन रिकॉर्ड है कि हर बड़ी कंपनी की इंसॉल्वेंसी प्रोसेस में प्रमोटर ने बाई एंड लार्ज लास्ट तक अपनी बिड भी लगाई है।
हम्म।
वो डिस्क्वालीफाइड हुआ है तो उन्होंने ओटीएस के रूप में लगाई है, जो भी जो भी लॉ उन्हें परव्यू परमिट करता है, या फिर किसी और कंपनी के थ्रू उन्होंने बिड किया है या जैसे भी किया है या कोई और कंपनी के।
तो इनका होप क्या होता है कि अगर मान लीजिए पचास हज़ार करोड़ का मेरे ऊपर लोन है, डेट है, और मैं उसको पे नहीं कर पा रहा हूँ, ऑफकोर्स तभी वो बलून भी हुआ है पचास हज़ार करोड़ तक, तो क्या होप रहती है? मतलब ये बिड करते हैं जैसे, क्या होप रहती है कि किस किस तरीके से निकालोगे भाई?
नहीं, तो इसमें दो तीन चीज़ें हैं सर। देखिए, एक तो ये जो जो शायद आपको सुनने में थोड़ा अजीब लगे बट ये रियलिटी है हमारे देश की, इमोशनल फैक्टर होता है। प्रमोटर नहीं एक्सेप्ट कर सकता है कि जिस कंपनी को मैंने बिल्ड किया जनरेशन से, दो, दो जनरेशन, तीन जनरेशन या इवन फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर, वो जाने नहीं देना चाहता अपनी कंपनी को। तो एक तो वो फैक्टर होता है।
हम्म।
दूसरा, अगर आप देखें कि एक कहीं ना कहीं चीज़ जो उतनी डिस्कशन नहीं होती, अब डिस्कस होगी आने वाले समय में, पर्सनल गारंटीज़ होती हैं प्रमोटर्स की, कि वो पर्सनल गारंटी मतलब आप you can go behind their personal assets, और सिर्फ उनकी नहीं होती, जैसे प्रमोटर्स India में ये कल्चर है जो सही नहीं भी है जब आप लोन ले रहे हैं एज अ कॉर्पोरेट, अब आपके सारे जो फैमिली मेम्बर्स हैं, डायरेक्टर्स होंगे बोर्ड पे, टिपिकल होता है India में, उनके सबके सिग्नेचर्स रहेंगे एज पर्सनल गारंटर्स।
अच्छा।
तो आप, आपकी वाइफ, आपके फैमिली मेम्बर्स, तो कहीं ना कहीं उनको एक ये डर भी होता है या एक ये कंसर्न भी होता है कि जब पर्सनल गारंटी इन्वोक होगी तो उसको हम कैसे मैनेज करेंगे।
हम्म।
इस पर अभी तक कुछ लीगल इश्यूज थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बहुत रिसेंटली अब क्लियर कर दिया कि पर्सनल गारंटी का जो प्रोविज़न है IBC में, ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है, तो आप इसके पीछे जा सकते हैं। तो वो एक और रीज़न था होता है कि ये चाहते हैं कि हम कंपनी को अपने पास रखें।
हम्म।
और again the third aspect is the hope where they believe कि हम बिजनेस को बेस्ट जानते हैं, हम बिजनेस को टर्न अराउंड कर पाएंगे क्योंकि हमारी मेहनत है इतने साल की। लेकिन अल्टीमेटली फिर वही हुआ कि उस कंपनी को फिर टाटा स्टील ने फिर अबाउट थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास के कोई अप्रॉक्सीमेट अमाउंट में they have acquired the entire debt and they have basically, when I say acquired the debt, they have paid off the creditors.
hmm.
तो ये भूषण स्टील का एग्जाम्पल है।
तो जब मतलब मैं समझना चाहता हूँ, ये जैसे टाटा ने ले लिया इसको, तो कितना पैंतीस हजार करोड़ रुपया उन्होंने दिया to buy this company basically.
Then to basically to pay, उन्होंने पैसा किसको दिया? क्रेडिटर्स को, बैंकर्स को, जिनका ड्यू था।
हाँ, तो उन्होंने तो टर्न अराउंड कर दिया है पूरी कंपनी को, अभी तो शायद प्रॉफिटेबल भी हो गया है वो।
हाँ, कंपनीज, हाँ, डूइंग, उन्होंने सब्सिडरी बनाई है उसको अपनी,
तो तो जैसे पैंतीस हजार करोड़ का खरीदा, लेकिन लोन था पचास साठ हजार करोड़ का, तो कुछ राइट ऑफ भी होता है, हेयर कट बोल, वो थोड़ा समझाइए, क्योंकि ये एक पॉलिटिकल भी हो गया आजकल कि इतने हजार करोड़ या एक लाख करोड़ राइट ऑफ कर दिया, मतलब जो Corporates हैं उनके लोन माफ कर दिया, मतलब उसको माफ़ी से देखा जाता है कि इतना हजार करोड़ रुपया मोदी ने अपने दोस्तों को दे दिया या इस सरकार ने अपने दोस्तों को, कॉरपोरेट दोस्तों को दे दिया।
उसको हम हेयर कट बोलते हैं। बिल्कुल,
ये थोड़ा समझाइए कि ये हेयर कट और जो राइट ऑफ कह रहे हैं, इसका इम्पोर्टेंस क्या है?
ये बहुत अनफॉर्चुनेट है सर कि अगर लोग इस तरीके का अगर एक एक नैरेटिव चलाते हैं या बोलते हैं, बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। इसलिए ये, चलिए आप राइट ऑफ की बात करते हैं ना, मैं अपने ही अगेंस्ट आर्ग्यूमेंट, मैं लॉयर हूँ, मैं अपने लिए ये आर्ग्यूमेंट अपने अगेंस्ट लेता हूँ।
हम्म।
पहली बात तो ये कि जो लोन सैंक्शन हुए, आप मैं सब नीरव मोदी का आपने नाम लिया, नीरव मोदी के जो पंजाब नेशनल बैंक के इश्यूज चल रहे थे, जो लेटर ऑफ अंडरटेकिंग था, जो कि एक लेटर ऑफ अंडरटेकिंग थे या नहीं थे, उसके बेसिस पर उनका अनाप शनाप क्रेडिट लिमिट बढ़ाते जा रहे थे, क्रेडिट ले रहे थे, वो इंटरनेशनल कुछ they were issuing I think कुछ लेटर ऑफ अंडरटेकिंग्स, तो जो जो उनके पास है ही नहीं, basically it was a repeat of Harshad Mehta in a different way.
हम्म।
जो डॉक्यूमेंट जो क्रेडिट लिमिट है ही नहीं या लिमिटेड है, उसी को घुमा घुमा के और क्रेडिट बढ़ाते जा रहे हैं।
हम्म।
तो पहली बात तो ये चीज़ चेक क्यों नहीं हुई टू बिगिन विद। दूसरी बात जब हम करते हैं कि आ, मैं पहले आपको इस नीरव मोदी का, क्योंकि मैंने टच किया, मैं आपको ये भी बता देता हूँ उनकी इंसॉल्वेंसी में क्या हो रहा है एटलीस्ट टू दी एक्सटेंट, क्योंकि वहाँ कहीं ना कहीं मैं भी एडवाइस करता हूँ जो, जो क्रेडिटर्स के साइड के कुछ एस्पेक्ट्स को।
जी जी।
लोगों को लगता है कि बस ये तो दस हज़ार करोड़ का चूना लगा के चला गया और देश कुछ नहीं कर रहा है, सरकार कुछ नहीं कर रही है।
एग्जैक्टली, ये नैरेटिव दिखता है।
ये नैरेटिव जो है, आप तीन घूम फिर के दो नाम आते हैं, एक विजय माल्या और एक नीरव मोदी, दोनों यूके में जाके बैठे हैं, सबको मालूम है, ठीक है, हम समझते हैं।
हम्म।
मैं एक्सट्रेडिशन लॉस पे नहीं जा रहा हूँ। इनको लोन किसने दिया, क्या हुआ, इन दोनों की बात करते हैं। नीरव मोदी के केस में जो ऑफिशियली जो एटलीस्ट डॉक्यूमेंट्स जो रिकॉर्ड बोलता है कि इन्होंने घुमाया है चीज़ों को और इंटेंट में कहीं कंसर्न था, as a result of which balloon हुआ, जो भी हुआ।
हम्म।
लेकिन गवर्नमेंट एक्चुअली रिकवरी में जा रही है। इनकी कंपनी, सारी कंपनीज इंसॉल्वेंसी में है, लिक्विडेशन में है, इनके जितने एसेट्स हैं वो फ्रीज किए गए हैं, इनकी जो इन्वेंट्री है जो बची हुई प्रेशस जेम्स ज्वेलरी, उनके ई ऑक्शंस हो रहे हैं, लोग जाके इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं, ई ऑक्शन में कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। तो रिकवरीज लाई जा रही है। I don't know the exact numbers, हो सकता है कम हो दस हज़ार करोड़ के अगेंस्ट।
हम्म।
अब जो चीज़ थी ही नहीं, जो जिसकी वैल्यू ही आपके जैसे हज़ार या दो हज़ार करोड़ थी, उस पर आपने बलून किया, तो आप क्या कर सकते हैं, एक तो एक, एक आदमी आके, एक सिस्टम आके I would say चीज़ों को क्लीन अप कर रहा है ताकि देश आगे से कम से कम एक, इसको हम बोलते हैं ना, क्लीन स्लेट पे चले, यहाँ से हम एक नई शुरुआत करें, एक धार्मिक कैपिटलिज्म की या कॉरपोरेट एथिक्स की हम बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आप उसको बोल रहे हैं कि आप किसी और को आपने माफ़ कर दिया ये लोन, आपके पास दूसरा ऑप्शन क्या है? आप जाके अगर आप उसका गला भी अगर आप पकड़ के, if you are going to kill the person, if you are getting satisfaction out of it, fine, so be it, आप कीजिए, ज़रूर कीजिए। लेकिन आप प्रैक्टिकल एंगल से अगर देखेंगे तो रिकवरीज हो रही हैं, उनके एसेट्स को ऑक्शन किया जा रहा है।
हम्म।
Same is with Mallya's company, same is with Nirav Modi's companies. Nirav Modi की कंपनी में मैं जानता हूँ, इनफैक्ट कुछ प्लान्स है long term, at least creditors कुछ कोशिश कर रहे हैं कि जितना मैक्सिमम सैल्वेज कर सकें उसको सैल्वेज किया जाए ताकि बैंक्स को कुछ पैसा मिले वापस।
हम्म।
प्रोसीजर बहुत स्ट्रांगली फॉलो किया जा रहा है and same is the case with Mallya. So it's easy to say कि लोन माफ़ किया जाता है। एक तो हो गया ये दोनों लोगों की बात। अब हम आते हैं ब्रॉड जो हेयर कट का इशू है। तो हेयर कट का जो आप इशू देखते हैं ना कि आप, before I tell the hair, मैं खुद ही आपको बताता हूँ, thirty two percent is the recovery rate in IBC compare to the total claims that have been filed. तो जो आज के दिन तीस सितंबर का जो डेटा है, जो गवर्नमेंट के ही एक रेगुलेटरी बॉडी है IBBI, insolvency bankruptcy board of India, उन्होंने निकाला है, तीस सितंबर को करीबन 9.9 लाख करोड़ के क्लेम्स एडमिट हुए टोटल।
हम्म।
करीबन सात हज़ार कंपनियां इंसॉल्वेंसी में गई। उसमें मोटा मोटी फॉर ईजी रेफरेंस आप दस लाख करोड़ रखिए, दस लाख करोड़ के क्लेम्स को एडमिट किया गया, जिसमें 3.16 लाख करोड़ को resolution प्लान के थ्रू सिस्टम में वापस लाया गया, उतनी रिकवरी हुई है। Thirty two thirty three percent आप मान के चलिए। आप सुन के जहाँ सरप्राइज होंगे, जो ये सवाल कभी नहीं आता है, इन कंपनीज की लिक्विडेशन वैल्यू क्या थी? अगर इस कंपनी को लिक्विडेट किया जाए, इन सात हज़ार कंपनी जो इंसॉल्वेंसी में गई, इनकी लिक्विडेशन वैल्यू या फिर ये जो resolution प्लान्स आए हैं, ये जो तीन लाख करोड़ मैंने आपको बोला, ये 808 कंपनी के resolution प्लान्स में आए हैं, इनकी लिक्विडेशन वैल्यू करीबन 1.8, 1.85 लाख करोड़ है।
हम्म।
तो मतलब आप सोचिए कि इसमें 1.8 लाख करोड़ की वैल्यू लिक्विडेशन, उसके अगेंस्ट क्लेम है 10 लाख करोड़ का।
ओ। हम्म।
तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी की वही वाली जो फंडामेंटल पॉइंट पे हम जा रहे हैं कि वैल्यूएशन क्या की जाती थी, क्या बेसिस पे लोन्स दिए गए। तो आज जितना मैक्सिमम रिकवर किया जा रहा है, ये तो हो रहा है कंपनी से, and then they also go, the banks go behind the personal guarantors, the banks also go behind the corporate guarantors.
हम्म।
तो ये प्रोसेस एक कंप्लीट नहीं हुआ है और इसमें रिकवरीज हो रही हैं प्रोसेस के थ्रू।
So it will be effectively it will be more than 32%.
एक it will be definitely, and I will also tell you this, some may agree, some may not agree, personally मेरा ये एब्सोल्युटली मेरा पर्सनल uh, ये है, uh, मानना है और ये फैक्ट भी है। जब आप एक अपनी क्लेम लगाते हैं ना जो सिस्टम में, मैं again without getting into technical insolvency professional होता है, आप बैंक हो चाहे आप क्रेडिटर हो, अगर आप क्रेडिटर हैं तो आप मैक्सिमम इंटरेस्ट विंटरेस्ट सारा जोड़ के अपना क्लेम लगाएँगे टिल द लास्ट डेट। यही अगर आप क्रेडिटर हो, आपको बाहर में आपको वो अगर बोल रहा है कंपनी इंसॉल्वेंसी में जाने के पहले, भैया आपके सौ रुपये के अगेंस्ट मैं आपको प्रिंसिपल एक बार सत्तर रुपये में देके ओ टी एस में क्लियर कर रहा हूँ, एक बार मैं क्लियर कर रहा हूँ, एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट आप मान जाएँगे।
हम्म।
आप बोलेंगे भाई जो आ रहा है मिल जाए, better है let's close it off.
कुछ तो मिलेगा।
लेकिन जब आप प्रोसेस में जाते हैं, आपको भी मालूम है आपको मिलना बहुत कम है, तो आप उसमें टॉप अप करके हायर क्लेम फाइल करते हैं।
हम्म।
बैंक्स भी जो करते हैं गलत नहीं कर रहे, लीगल फ्रेमवर्क में अलाउड है, वो क्या करते हैं, पीनल इंटरेस्ट, चार्जेस, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट, क्वार्टरली, ये वो बहुत सारी चीज़ें करते हैं। तो जो ये जो लोन का ये जो admitted claim amount of ten lakh crore है, ये भी on the higher side है।
This is not a this is not a real figure in that sense.
This is not a real in that sense. तो अगर आप देखें ना, तो क्या अगर आपका एक्चुअल क्लेम देखें तो जो 32% की जो रिकवरी है, effective recovery somewhere around 40-45%, ये मेरा मानना है, क्योंकि 32% तो आपको नेट मिल गया resolution प्लान से।
Hmm. Hmm. Hmm.
इसके बाद पर्सनल गारंटी से भी आप कुछ निकालेंगे, कुछ आप शायद corporate गारंटी से भी निकालेंगे, तो there are ways like that. Similarly जो चीज़ आप लिक्विडेशन की हम बात करते हैं कि कंपनी 2000 कंपनीज को लिक्विडेट कर दिया गया या 2200 कंपनीज को, to be more specific 2249 was the figure, in companies को लिक्विडेट किया गया। कुछ कंपनी, हाँ, जब कुछ कंपनी में कुछ है ही नहीं तो आप लिक्विडेट करके बस एक प्रोसीजर फॉलो किया, कंपनी को आपने फिर फाइनली डिसॉल्व कर दिया, ख़त्म कर दिया। पर लिक्विडेशन में भी पैसा आता है।
Hmm.
इनफैक्ट नीरव मोदी की कंपनियों को लिक्विडेशन में पैसा लाया जा रहा है। तो लिक्विडेशन में क्या होता है कि एसेट्स को ई ऑक्शन किया जाता है।
या फिर डिफरेंट प्रोसीजर्स होते हैं, आप पूरी कंपनी को कोई ले सकता है, पार्ट एसेट को ले सकता है, पूरे एसेट को ले सकता है, तो वहाँ भी रिकवरी आ रही है। वो नंबर्स ऐड अभी नहीं हो रहे हैं या लोग उस पर फोकस नहीं करते हैं।
हम्म।
तो वो भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है रिकवरी का, जो कि हो रहा है। एक चीज़ और होती है स्कीम ऑफ कॉम्प्रोमाइज़, जो कंपनीज एक्ट में होती थी, अब तो आप लिक्विडेशन में वो भी कर सकते हैं।
हम्म।
देर आर फ्यू कंपनीज, मैं आपको एक कंपनी का नाम, आ, मैं नाम लेने में थोड़ा सा I am always a little hesitant.
नहीं नहीं कोई नहीं, आप वैसे एग्जांपल दे दीजिए।
हाँ, तो कुछ कंपनीज है जैसे डिस्टिलरी कंपनीज हैं या शुगर कंपनीज हैं, मैं देख रहा हूँ जहाँ स्कीम्स चल रही हैं, जहाँ हम लोग खुद इन्वॉल्व है, एडवाइस कर रहे हैं, तो वहाँ पूरी कंपनी को एक्वायर किया जा रहा है।
हम्म। अच्छा।
उसमें बेनिफिट ये हो रहा है कि फार्मर्स को बहुत बड़ा एक बेनिफिट हो रहा है। फार्मर्स का तीस हज़ार करोड़, बीस हज़ार करोड़ का जो डेट ड्यू था, या एक पर्टिकुलर केस में शायद दो या तीन हज़ार करोड़ का डेट ड्यू था, फार्मर्स को एटी परसेंट दिया जा रहा है, क्योंकि वो फार्मर हैं एंड ऑफ द डे.
हम्म।
उन्होंने शुगर मिल को अपना केन सप्लाई किया है, उनके ड्यूज हैं।
अच्छा, ये शुगर मिल जिस जैसे हम काफ़ी सुनते थे यूपी में, आ, कई जो वेस्ट यूपी में खासकर कि दो साल में पेमेंट आ रहा है, तीन साल में आ रहा है, तो वो एक उसका आ, एक रिजल्ट था।
हम्म। इसमें से, इसमें सुधार आएगा। मैंने, मैं, मैं जो बात कर रहा हूँ एक साउथ की कंपनी की कर रहा हूँ, लेकिन इसमें सुधार अब ये आएगा कि कम से कम इनको भी कुछ मिल रहा है।
अच्छा। हम्म।
तो it is not as bad as जो लोगों को एक वो जो नैरेटिव किया जाता है कि लोगों के लोन माफ़ कर रहे हैं। लोन तो आपके पास ऑप्शन क्या है, फिर भी आप बहुत बेटर ऑफ है, about forty, forty percent plus minus आप रिकवर कर रहे हैं।
हम्म।
और यहाँ से अब जो लोन सैंक्शन हो रहे हैं वो ड्यू डिलीजेंस के साथ कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस रखते हुए उस तरीके से किए जा रहे हैं। तो ये एक कैजुअल स्टेटमेंट देना कि वो तो अपने दोस्तों का लोन माफ़ कर रहे हैं, आई डोंट थिंक जितने भी ये हैं उनमें से, अब वो मैं नहीं चाहूँगा कि कौन किसके दोस्त हैं या नहीं है, लेकिन बॉटम लाइन ये है कि ये कैजुअल स्टेटमेंट्स देना इट्स वेरी ईजी, लेकिन जब आप डेटा पे जाते हैं तो एक्चुअली रिकवरी हो रही है। तो जो आपने बोला ना जीएसटी में आपको नंबर्स दिखते हैं, रेवेन्यू दिखती है, एक चीज़ जिसको जो कोई हाईलाइट कभी नहीं करता और पता नहीं है क्यों नहीं आता है सामने, बत्तीस हज़ार के आसपास करीबन केसेस फाइल हुए एनसीएलटी में IBC आने के बाद, जिसमें छब्बीस हज़ार केस, बत्तीस तैंतीस हज़ार केस फाइल हुए, जिसमें छब्बीस हज़ार के आसपास पच्चीस हज़ार आठ सौ या छब्बीस हज़ार केस विड्रॉ कर लिए गए एनसीएलटी में ही केस इंसॉल्वेंसी में एडमिट होने के पहले।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और उसमें कितना अमाउंट का रिकवरी हुई, आप ये एक, एक, एक गेस लगाइए आप,
एक डेढ़ लाख करोड़।
9.33 lakh crore sir. Pre insolvency admission, मतलब लोगों को, तो इसके मैं आपको बताता हूँ इसका मतलब क्या है। हाँ, आप एक, मैं आपको इसका नेगेटिव पॉइंट पहले एक बता देता हूँ जो कि बहुत आएगा evidently. Sir people are using this to blackmail and get the money out of me. तो भैया उसका ड्यू पैसा निकलता है, उसको तुम आज नहीं तो कल देना ही है।
हम्म। हम्म।
तो अगर तुम नहीं दे सकते तो बिजनेस मत करो फिर, don't do business at the cost of others.
हम्म। बिल्कुल।
छब्बीस हज़ार एप्लीकेशंस विड्रॉ हुए हैं। इसका एक मतलब, पहला मतलब ये है कि अब प्रमोटर को लगने लगा है कि नहीं मेरी कंपनी मेरे हाथ से एक्चुअली चली जाएगी। तो साम्राज्य जो चेंज हुआ है, माइंडसेट जो चेंज हुआ है सबसे बड़ा, प्रमोटर अब अकाउंटेबिलिटी फील करने लगा है।
हम्म।
उसको लगने लगा है कि एक सिस्टम है जो उसके हाथ से उसकी कंपनी जा सकती है। मन में कहीं ना कहीं गलत काम करने से एक डर है।
हाँ, ऐसा नहीं है कि अगर सौ करोड़ की जरूरत है दो दो सौ करोड़ ले लो, अब वो सौ करोड़ ही लेगा और उसमें भी दो बार सोचेगा।
वो सो कर और दूसरी बात सर, पहले एक बहुत बहुत कॉमन हमने देखा है ये, मैं मैंने अपने खुद के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, 2005 से 2015-16 जो हमने देखा है, जब कोई क्रेडिटर जाता था कुछ अपना रिकवरी मांगने, बैंक्स जाते थे, बहुत सारे, और मैं ये नहीं, देखिए मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि सारे प्रमोटर्स गलत हैं, in fact majority I would say situation के मारे हुए हैं, एक्सटर्नल सिचुएशंस के मारे हुए हैं, वो भी है, लेकिन एक एक इंपॉर्टेंट रेशियो ऐसा भी है जो इंटेंशनली ये चीज़ें करती थी, करते थे।
hmm.
उनका एक ये होता था, अच्छा कोर्ट में जाओगे ना रिकवरी के अगेंस्ट, जाओ, डर क्या है हमें, तुमको कोर्ट में जाना है, जाओ, जो करना है करो, हम हैंडल कर लेंगे, दस साल पाँच साल तो तुमको कोर्ट में ही खींच लेंगे।
हम्म। हम्म।
वो एक मेंटल स्टेट था।
हम्म।
ये this is part of public discourse, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ।
बिल्कुल। और अब तो ये शायद
आज आज ये छब्बीस हज़ार एप्लीकेशन अगर विड्रॉ हुए हैं और इसमें सेटलमेंट साढ़े नौ लाख करोड़ का आया है, इसका मतलब ये प्रमोटर को मालूम है कि हम ये पैसा भैया दे के निकल जाएं पहले ही, rather than running the company into the insolvency process जहां मेरी company opens up to be acquired by anybody.
हम्म।
तो अगर आप अब आप नंबर्स देखिए, सवा तीन लाख करोड़ आपको आए हैं रेजोल्यूशन प्लान से, साढ़े नौ लाख करोड़ के आसपास आपको आए हैं प्री इंसॉल्वेंसी एडमिशन लेवल पे ही, तो ये तेरह लाख करोड़ तो आपको ये हो गए।
हम्म।
कम से कम I don't have the numbers, but दो तीन लाख करोड़ आपको आए होंगे या डेढ़ दो लाख करोड़ आए होंगे लिक्विडेशन में जो कंपनीज गई, जहाँ एसेट्स बिक रही हैं, जो मैंने आपको नीरव मोदी की कंपनी का एग्जाम्पल बताया, जहाँ लोग ऑक्शन में खरीद रहे हैं, वो पैसा भी तो बैंक को ही आ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो अगर आप मोस्ट कंजर्वेटिव लेवल पे भी लें तो तेरह चौदह लाख करोड़ रुपए का आपको इसमें कहीं ना कहीं पैसा सिस्टम में वापस आया है।
हम्म।
तो आप इसको खाली एक हेयर कट का एक मापदंड से देख रहे हैं, जो कि वो वो फिनो वो वो मापदंड ही गलत है। और IBC is not about recovery, यही तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, मल्टीपल टाइम्स बोला है, IBC के प्रियम्बल में है, this law is to revive companies, rehabilitate, promote entrepreneurship, जो आपने बोला, लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप होने चाहिए एट द कॉस्ट ऑफ, आप अपने दम पे बिजनेस कीजिए, अपने पैसे से कीजिए, या फिर आप जिसका पैसा लेते हैं इतना कॉन्फिडेंस रखिए कि आपके बिजनेस प्रैक्टिसेस से दूसरे का नुकसान नहीं हो।
हम्म।
आप इसलिए बिजनेस नहीं कर सकते हैं कि आपको ठीक है अब पैसा मिल गया है, going back to the two examples that you took, at least the case of Kingfisher, ये टाइम एंड अगेन एक एलिगेशन, एक ये सब जानते भी हैं, extravagant lifestyle, no calculative way of running the, ठीक है aviation industry is a difficult industry, उसमें क्रूड ऑयल, उसमें ऑयल के प्राइजेस के इश्यूज है, सब कुछ है, लेकिन
हम्म। हाँ, तो बोला ही जाता है how to be a millionaire, you have to be billionaire, then you buy airline and then you become a millionaire. <laughs> तो ये तो
तो वो ये डिफिकल्ट है। अभी गोवा में भी चैलेंज चल रहा है, लेकिन वो ऑनगोइंग मैटर है, इसलिए मैं उसमें कुछ नहीं बोलूँगा। लेकिन हाँ, ये भी चीज़ें हैं कि पहले it was happening more easily, management decisions were wrong, management was very casual about things, जेट एयरवेज में भी वही इशू हुआ।
hmm.
Jet Airways by the way been acquired अभी जलान कालरॉक करके ग्रुप है, उन्होंने एक्वायर किया है। They've not got it back into action what is going on वो I am not aware of the internal this thing it has been acquired तो एंड ऑफ द डे and aviation not the only industry आप स्टील की बात कीजिए स्टील में अगर आप देखें बहुत एक्टिविटी हो रही है, बहुत सारे और में हो रही है activities where companies are getting acquired SME companies are getting acquired तो इसका जो ये बोलना ना ईजिली कि माफ़ कर रहे हैं लोन हाँ माफ़ी करना पड़ रहा है।
But it has been acquired by someone else. Hmm.
एक बात चलिए मैं आपको एक काउंटर क्वेश्चन करता हूँ। आज मैं प्रमोटर हूँ, आप बैंक हैं IBC नहीं है हमारे बीच में। मैं आपको अगर सिचुएशन में सॉरी मैंने आपको बोला कि मैं मैं प्रमोटर हूँ हाँ आप बैंक मैं आपको वन टाइम सेटलमेंट ऑफर दूंगा ओटीएस दूंगा।
हम्म।
मेरा टिपिकल ओटीएस क्या होगा? प्रिंसिपल का seventy percent sixty percent max to max उतना भी शायद नहीं हो।
मतलब मैंने सौ करोड़ दिया है तो आप कहोगे सत्तर करोड़
मैं आपको बोले साठ साठ करोड़ दूंगा आपको, वो भी आपको दो, उसमें से दस करोड़ अभी अपफ्रंट दूंगा, बाकी बारह महीने में दूंगा। टेक it और आपके पास ऑप्शन क्या है?
लेना है तो लो, नहीं तो चल।
आपको मालूम है कि मेरी जो सारे कोलैटरल मेरी सब कुछ है, वो सारा निकाल के भी आप साठ करोड़ नहीं निकाल सकते हैं।
हम्म।
तो फिर आपके पास ऑप्शन क्या होता है? आप लेंगे या फिर शायद आप नहीं लेंगे।
हम्म।
तो अगर आप एक्चुअली देखें, जितना रिकवरी वन टाइम सेटलमेंट्स में हो रही है ओटीएस में हो रही है, हो रही थी, उससे हो सकता है थोड़ा कम हो हो सकता है थोड़ा ज़्यादा हो but around the same plus minus क्योंकि देखिए एक वर्ड आया है IBC में, एक नया वर्ड इमर्ज हुआ है कमर्शियल विजडम।
हम्म।
कमर्शियल विजडम मतलब जो क्रेडिटर्स हैं वो ऑब्वियसली मैक्सिमाइज करना चाहेंगे कि कितनी अपनी रिकवरी हो रही है, लेकिन एंड सो रिकवरी ऑब्वियसली वो ज़्यादा करना चाहेंगे।
हम्म।
लेकिन ये भी सच है कि खाली रिकवरी करना is not the point.
हम्म।
Recovery एक एस्पेक्ट है, क्रूशियल एस्पेक्ट है, but resolution of companies, companies को रिवाइव करना, आज आपने 800 कंपनीज को रिवाइव करके उनको वापस you put them on their feet. 7000 company, आज का जो डेटा मोटा मोटी है,
क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट है सर, जैसे आप बता रहे हैं, हाँ डेटा आप थोड़ा बता दीजिए, मैं इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ।
ठीक सर, मोटा मोटी तीस सितंबर का जो डेटा है उसमें करीबन सात हज़ार सेवन थाउजेंड फिफ्टी एट, सात हज़ार अंठावन कंपनियों को इंसॉल्वेंसी में एडमिट किया गया। उसमें से करीबन नाइन फिफ्टी कंपनीज या नाइन फोर्टी सेवन कंपनीज को प्रमोटर ने अपना ही, प्रमोटर ने ही, हमें एक सेक्शन है ट्वेल्व ए, मतलब उन्होंने ही ऑफर दे के, सेटलमेंट दे के भैया हमको, हम, हम पैसा दे के निकलना चाहते हैं।
खुद ही कर लिया।
अच्छा, which is a very good sign.
हम्म।
आप देखिए सात हज़ार में से हज़ार, मोटा मोटी पंद्रह चौदह परसेंट प्रमोटर को मालूम है कि मुझे प्रोसेस में घुसना ही नहीं है, घुसते रियलाइजेशन हो गया या फिर आगे या पीछे मुझे ज़्यादा इसमें I will lose a lot.
हम्म। हम्म।
अच्छी रियलाइजेशन है। करीबन हज़ार या वन थाउजेंड फिफ्टी ऑड कंपनीज है जिनको सेटलमेंट, रिव्यू या अपील के स्टेज पे वन वे और द अदर क्लोज कर दिया गया, तो दो हज़ार इंसॉल्वेंसीज तो क्लोज हो गई। आज के दिन चल रही हैं दो हज़ार कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी के प्रोसीजर्स, दो और दो चार हज़ार ये हो गए, और बाकी तीन हज़ार में two thousand two hundred and forty nine have gone into liquidation, जिसमें कुछ के रिपोर्ट्स फाइल हो गए, क्लोज हो गया, बिल्कुल क्लोजर चल गया, और कुछ अभी भी लिक्विडेशन की प्रोसेस चल रही है।
हम्म।
और 800 कंपनीज में प्लान्स आए हैं, रेजोल्यूशन प्लान्स 808 कंपनी में। ये 808 कंपनी में जो प्लान्स आए हैं उसमें भी 125 प्लस या 125 या 127 कंपनी के रेजोल्यूशन प्लान्स सिर्फ 1 अप्रैल 2023 से लेकर 30 सितंबर 2023, ये छः महीनों में अप्रूव हुए हैं।
हम्म।
तो आप देख सकते हैं कि चीज़ें स्पीडन अप हो रही हैं, अब डिसीजंस लिए जा रहे हैं। अब हर डिसीजन को हर लेवल पे अपील किया जाता है, वो अपना सिस्टम है। I am not going to, I respect that completely and I bow down to that. वो हर आदमी को राइट है सिस्टम में अपील करने का।
बिल्कुल।
तो डेटा ये दिखाता है आज के दिन कि सात हज़ार कंपनी में से दो हज़ार कंपनी तो वैसे ही रिजॉल्व हो गई, मतलब लोगों ने पहले ही खींच लिया या जो भी उसको निकाल लिया।
हम्म।
जो लिक्विडेशन में गई है वहाँ से भी आपको कुछ आ रहा है, रेजोल्यूशन में गई है वहाँ से तो अच्छा खासा आ रहा है आपको, और जो इंसॉल्वेंसी चल रही है वो आपको ऑब्वियसली आगे रिकवरी होगी। So definitely it is something which I feel अगर आप डेटा के बेसिस पे बात करें तो यू आर बेटर ऑफ.
हम्म।
और एक एस्पेक्ट और जो मैं चाहूँगा कि आपकी ऑडियंस ये समझे कि आप मुझे एक लॉ ऐसा और बताइए जहाँ इतना एविड, इतना I would say clear cut transparent तरीके से डेटा अवेलेबल है ऑन अ क्वार्टरली बेसिस।
हम्म।
हर तीन महीने में डेटा अपडेट होता है, इंसॉल्वेंसी आई बी बी आई खुद ही करती है। आप इंडियन पीनल कोड में आपके पास है कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में है, या फिर आपके पास सिविल सूट्स में है, सक्सेशन केसेस में है, आप किसी भी एक लॉ का नाम बता दीजिए जहां आपके पास इतना क्लियर कट डेटा है।
हम्म।
तो क्या होता है ना, जब आपके पास डेटा होता है आप उसको क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं, एनालाइज भी कर सकते हैं, और इम्प्रूवमेंट की स्कोप डेफिनेटली है, हम उसे इम्प्रूव करना चाहेंगे।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन डेटा है इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप खाली ये बोले कि नहीं ये ख़राब है ख़राब है। इसी के पहले जो वाइंडिंग अप की रेजीम्स थी और पहले के क्या रिकवरी रेट्स थे, आप वो निकाल के देखिए, थोड़ा सा डिग डाउन अगर जब आप करेंगे, मैंने थोड़ा सा स्टडी किया उस पर, द डेटा वाज पुअर और ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, मालूम नहीं था हो क्या रहा है।
हम्म।
यहाँ कम से कम मालूम तो है आपको। सो, बोलना ईजी है, लेकिन अगर आप जब देखें तो ये बहुत, इट्स नॉट एज एक स्टेटमेंट देना कि लोन माफ़ कर रहे हैं ये लोग, पहले लोन क्यों दिए गए, वो पूरे इनिशियल फाउंडेशनल प्रॉब्लम कहाँ थी, क्या प्रॉब्लम्स हुई, और फिर अब क्या कर रहे हैं।
ये तो वही हो गया ना कि मतलब आप पहले चोरी करके भाग गए, उसके बाद एसएचओ बदल गया, और जिस एसएचओ ने पकड़ा और जिससे मान लो उसने सौ रुपये लेके भागा था वो पचास रुपये उसने रिकवर कर लिए, और जिसके लेके भागा था उसको दे दिए, और फिर आप उस जो नए एसएचओ आया है उसको आप ब्लेम कर रहे हो कि भाई तुम तुमने अपने दोस्त के माफ कर दिए <laughs> क्रिमिनल के। ये तो वही बात हो गई ना।
ये वही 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 बात है, बिल्कुल बहुत बहुत सिंपल तरीके से आपने बहुत एक अच्छे तरीके से समझाया है कि वे, वे वही बात है कि और
हम्म। और इसमें देखिए जो आप कह रहे थे, डेटा बता रहे थे कि इतनी सारी कंपनीज का रिवाइवल हुआ है, वही तो चाहिए, वो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि you have to keep the economy running. और ये सब लोग जो हैं, जो एसेट्स बने हुए हैं ओवर द ईयर्स, जो बिजनेसेस हैं, These are the drivers of the economy. You can't just liquidate and focus on that only. Revival is the key. तो वो तो बहुत ज़रूरी है कि economy की वाइब्रेंसी के लिए बेशक आपको प्रमोटर चेंज करना पड़े, मैनेजमेंट चेंज करना पड़े, but the business has to keep running.
Absolutely business has to run economy में, क्योंकि देखिए इसमें क्या, इसमें स्पाइरल इफेक्ट होता है।
हम्म।
अगर आपकी कंपनी ने आपने एक कंपनी को बचा लिया, क्रेडिटर्स को इसमें इसमें एक लॉ में एक मैं आपको इसमें माइनस पॉइंट भी बताता हूँ इन ऑल फेयरनेस, जो ट्रेड क्रेडिटर है उसको मोटा मोटी कुछ मिलता नहीं है, उसको दो चार पाँच परसेंट मिलता है, जो कि बहुत एक उनके लिए तकलीफ देह चीज़ है। टाइम एंड अगेन रिक्विजिशंस जा रही हैं गवर्नमेंट को कि आप कंसिडर कीजिए कि उनके लिए कुछ कैसे कुछ बेटर किया जा सकता है या उनको एक मिनिमम कुछ परसेंटेज दिया जा सकता है, वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, वो एक पॉलिसी मैटर है। लेकिन जो आप जो बात बोल रहे हैं कि हाँ बिजनेस को रिवाइव करना, उनको कम से कम ये तो होप है आज शायद मुझे कमती मिले, लेकिन बिजनेस कंटिन्यूड रहेगा तो मैं शायद इस कंपनी के साथ आगे जाके अगले दो तीन साल में और कमा के अपना लॉस कुछ हद तक रिकवर कर लूँगा।
बिल्कुल।
एम्प्लॉयमेंट रहेगी, जॉब्स रहेंगी। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये भी हमें एक्सेप्ट करना होगा, there is something called graceful exit. अगर आप कंपनी आपकी फेल हो जाती है, आप कोई कारण से आपने किया, आप एक कॉन्सेप्ट लेके आए, नहीं चला, टेक्नोलॉजी हो कुछ भी हो, नहीं चला, आई थिंक एक ईज़ ऑफ एग्जिट एक टर्म यूज़ की जाती है कभी कभी IBC में, वो भी इंपॉर्टेंट है कि आप ग्रेसफुली किसी को बाहर निकलने दें सिस्टम से।
हम्म।
वो नहीं कर सकता है बिजनेस और दैट बिजनेस हैज़ फेल्ड, उसको आप लेके ज़बरदस्ती you know खींचते जाएं खींचते जाएं, नहीं हम उसको करेंगे, we will do something about it, तो फिर नॉट, तो वही वही माइंडसेट तो अब चेंज करना है कि अगली जनरेशन का जो प्रमोटर होगा या एक एक एंटरप्रेन्योर होगा, उसको ये मालूम होना चाहिए कि यहाँ मैंने शुरुआत की, ये मेरा ग्रोथ है, मेरा अगर डाउनफॉल है, मेरा डाउनफॉल की सस्टेनेबिलिटी पॉइंट क्या है, मैं कहाँ तक एक्सेप्ट कर सकता हूँ।
हम्म।
तीन साल अगर कंटिन्यूसली मेरी कंपनी बैलेंस शीट लॉस पे आ रही है या चार साल, should I quit, should I exit, should I call in for the insolvency process myself, मैं क्या करूँ, मैं मैं हाथ उठाने के हिसाब से कैसे करूँ ताकि मैं फेयर तरीके से काम कर सकूँ।
हम्म।
ये अगले जनरेशन तक आएगा, इसका फ़र्क दस पंद्रह साल आगे तक आएगा आपको, ये आज आपको आज नहीं दिखेगा। लेकिन पहले क्या हो रहा था कि मेरी बैलेंस शीट माइनस जाए जा रही है दो चार पाँच आठ साल, लेकिन वही मैं एवरग्रीनिंग कर रहा हूँ, मैं बलूनिंग कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि कुछ ना कुछ तो मुझे आके बचा ही लेगा, सिस्टम ऐसा है कि। तो IBC is more of a shock to people जो जिन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कुछ आके उनको हिट करेगा इस तरीके से, जो डिफ़ॉल्ट्स बहुत कन्वीनियंटली कर रहे थे।
तो इस, हाँ, और जो इसमें ये भी है ना कि आप एक, आपने एक ऐसा सिस्टम बना दिया जहाँ पे जो बैड फेथ प्लेयर्स, जैसे आपने बताया कि जो बार बार एवरग्रीन करके कर, काम चलाते रहते थे, उनमें आपने ये भी है कि it's a evolutionary thing now in business also, कि जो भी खराब एक्टर है, जो खराब बिजनेसमैन है, वो भी निकल जा रहा है ना सिस्टम से।
हम्म।
तो एज अ इकोसिस्टम ऑल्सो in the economy वो भी बिजनेसमैन भी मतलब बेटर क्वालिटी के बिजनेसमैन रिइंफोर्स हो रहे हैं बार बार जो बैड एक्टर्स हैं they are exiting now.
Hundred and one percent. देखिए, मैं मैं बहुत बड़ा बिलीवर हूँ कि India का जो हम बोलते हैं ना अमृतकाल की तरफ हम जा रहे हैं, आने वाले पच्चीस साल में बहुत आगे जाएंगे। I am a strong believer of that. India की जो फाइव ट्रिलियन economy का है, four trillion we have already crossed. So इन सब चीज़ों को देखते हुए, जैसा आपने बोला कि ये फिल्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा कि जो जेन्युइन इंटेंशनल प्रमोटर्स या एंटरप्रेन्योर्स या बिजनेस रहेगी वो सस्टेन करेंगे, बाकियों का सस्टेन करना मुश्किल हो जाएगा।
हम्म।
और सिस्टम वैसा ही होना चाहिए। तो फिर तो फिर अगर वो सिस्टम वैसा नहीं है तो फिर जो मेहनत कर रहे हैं, जेन्युइनली मेरिट पे काम कर रहे हैं और वो डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हैं उनमें, और जो इंटेंशनली कुछ गलत कर रहे हैं उनमें फिर डिफरेंस क्या हुआ? फिर क्या इंसेंटिव दे रहे हैं जो आप जेन्युइन काम कर रहे हैं उनको? उनको कुछ इंसेंटिव तो होना चाहिए ना। तो ये समय लगेगा इस इसका जो इम्पैक्ट आने पे मेंटल माइंडसेट चेंज होने में प्रेजेंट जनरेशन में मुश्किल है। लॉज हार्डली छः साल पुराना है, छः साल में बहुत सारे बदलाव आए हैं, लोगों ने देखा है, लेकिन लोगों को ऐसे झटके भी मिले और
और ये तो इम्प्रूवमेंट होता ही रहेगा कुछ ना कुछ।
इम्प्रूवमेंट होगा। और ये मैंने as I told you,
It's a very fine balance ना, रिवाइवल एंड लिक्विडेशन।
हाँ
इसको आपको वो काफ़ी अच्छे फाइन बैलेंस से चलाना पड़ेगा क्योंकि आप किसी भी डायरेक्शन में टिल्ट नहीं कर सकते हो। Justice has to be done and you have to take care of the economy and you have to incentivise. आपको इंसेंटिवाइज तो करना है ना, जो बिजनेसमैन है, जो अच्छा बिजनेस चलाना जानता है, बेसिकली वो आपको इंसेंटिवाइज करना है कि भाई वो सिस्टम में रहे, क्योंकि रिस्क टेकर्स तो वही लोग हैं। Everybody can't be a risk takers. वो एक मतलब ऐसा कंस्टिट्यूएंसी है जो एक किसी भी कंट्री के लिए बहुत ही प्रेशियस है। You want to incentivise those people and disincentivize the bad faith actors. ये
बिल्कुल बिल्कुल सर, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल दीवान हाउसिंग का जो मैटर है, पॉपुलर मैटर है, लोगों का पैसा बहुत उसमें अटका है।
बिल्कुल।
अब उसके करीबन टोटल ड्यूज़ बैंक्स को हो गए थे करीबन eighty seven eighty six thousand crore, जिसको पिरामल ग्रुप ने अभी थर्टी सेवन थाउजेंड क्रोर्स के आसपास के कुछ रेंज में थर्टी सेवन टू फिफ्टी या वैसे उन्होंने एक्वायर किया है।
हम्म।
तो उन्होंने क्या एक्वायर किया effectively, the loan book basically, जो डी एच एफ एल की लोन बुक थी। तो डी एच एफ एल क्या हो रहा था, वहाँ पर भी वही चीज़ें हो रही थी, they were giving loan to the people, वही एवर ग्रीनिंग, वही सारी चीज़ें।
हम्म।
तो वो अगर चलते जाता, वो अस्सी हज़ार करोड़, वो डेढ़ लाख, दो लाख, तीन लाख करोड़ बन जाता। तो अभी हमने उतना हिट नहीं देखा थैंकफुली, जो आपने बीच में बोला हम वेस्टर्न कंट्री की तरह चले जाते हैं। इमेजिन कीजिए अगर येस बैंक वाली जो सिचुएशन हुई, जहाँ एक लाख करोड़ रुपए का वो हुआ, जिसमें येस बैंक से पैसे वीडियोकॉन में गए थे, जो भी रिपोर्ट्स बताती हैं या जो भी हुआ है, अगर वैसे पांच बैंक्स हो जाती हैं India में, don't you think we would have Had at least a huge both economic and I would say massive moral crisis people लोग रोड पे आ जाते कि हमारा पैसा है, जैसे येस बैंक में तो खाली आपका यही हुआ ना कि आपके शेयर्स आप ट्रेड नहीं कर सकते हैं, वो फ्रीज हुआ और कुछ समय तक ये था कि कुछ आप अमाउंट्स विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, वो सारी चीज़ हुई, जिसको भी सपोर्ट करने के लिए स्टेट बैंक और कंसोर्शियम ऑफ बैंक्स के गवर्नमेंट ने एक प्लान बनाया, तो वो भी कोविड के टाइम पे हुआ, तो थिंग्स वेंट आउट ऑफ तो अगर आप इसको कंट्रोल नहीं करते इस लेवल पे तो फिर बहुत सारे बैंक्स, आप बहुत सारे भी नहीं, तीन या चार बैंक अगर इस कगार पे आ जाते, we would have been in a very bad shape.
हम्म। massive. बिल्कुल। हम्म। hmm.
तो आज हम चीज़ों को इम्प्रूव कर रहे हैं। आज इंटरेस्टिंगली आपको ये जान के आपको सरप्राइजिंग लगेगा कि ये डेटा ये बताता है कि 2017-18 में हमारे बैंक्स जो थे करीबन 32,000 ऑड करोड़ के लॉस पे चल रहे थे 17-18 में सारे बैंक्स। 2022-23 में to be more specific the figure is दो लाख बाईस हज़ार करोड़, एक two point two two lakh crore ये बैंक्स का प्रॉफिट है बाईस तेईस में।
बत्तीस हजार करोड़ लॉस से दो बीस लाख
दो करोड़, दो, sorry, two point two two lakhs, हाँ, तो दो लाख बाईस हज़ार, सवा
बेसिकली, हाँ हाँ, तो लगभग दो लाख करोड़ का फायदा।
दो लाख करोड़ का फ़ायदा या पौने दो लाख करोड़ का फ़ायदा हुआ है, माइनस से प्लस में आए हैं आप।
And system is healthier now.
और आप देख, हाँ, System is healthier. आप देख रहे हैं कि बैंक के prices, share prices are going up. Public sector bank को लोग बोलते थे कि हाँ ठीक है इसका तो कुछ, आप, आप देख लीजिए ना कि क्या चार्ट है, क्या पैटर्न है। आप किसी भी बैंक को उठा के देख लीजिए, सत्रह अठारह में उनका क्या बैलेंस शीट थी, आप बैलेंस शीट देखिए, एनपीए के क्या रेट थे, उनकी शेयर प्राइस क्या थी, उनकी जो, जो बोलते हैं एसेट क्वालिटी रेशियो एक उनका होता है वो क्या था, सोलह सत्रह में क्या थी, सोलह सत्रह सत्रह अठारह जब ये लॉ इफेक्टिव होना चालू हुआ, आज क्या है।
हम्म हम्म।
I think the answers will be in the on on the officials numbers. तो चीज़ें इंप्रूव हुई हैं सर।
आ, इसमें रिफॉर्म्स के रिफॉर्म के बारे में हमने अच्छी अच्छी बात है कि थोड़ा सा आप कोई केस स्टडीज़, जैसे आप तो लॉयर हैं तो काफ़ी चीज़ें देखते रहते होंगे, कौन सी कंपनीज में क्या हो रहा है, लिक्विडेशन प्रोसेस में क्या हुआ है, रिवाइवल हुआ है तो क्या हुआ है, कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझा सकते हैं कि कुछ पॉजिटिव या तो ताकि रिलेटेबल ज़्यादा लगे लोगों को, आ, और कुछ पिटफॉल्स जो आपको लगता है कि अगर इसको हम इस पे फोकस कर सकते हैं, IBC का रिफॉर्म जो नेक्स्ट रिफॉर्म होगा इस पे फोकस करें तो अच्छा रहेगा। तो ये दो चीज़ें अगर आप किसी एग्जांपल के थ्रू कंपनी के जो IBC में गई हो प्रोसेस में, उसके थ्रू अगर आप समझा सकें तो।
तो मैं ये आई आई फर्स्ट से वेयर हम कहाँ और इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। तो मैं इन्हीं कंपनीज की बात करते हैं जो हम लोग बात कर रहे हैं, भूषण स्टील है या जेपी ग्रुप है या डीएचएफएल टाइप की कंपनियां हैं, या फॉर दैट मैटर जो एसएमई लेवल पे मैं नाम नहीं लूँगा, मैं खुद अपने कुछ काफ़ी काफ़ी क्लाइंट्स के काम कर रहा हूँ।
हम्म।
एक तो हमें आई थिंक कहीं ना कहीं अब समय आ गया है कि हम थोड़े cross border insolvency इंसॉल्वेंसी पे फोकस करें, क्योंकि India का बहुत सारा पैसा जो इंडियन बैंक्स ने दिया था बिजनेस के लिए वो पार्क किया गया है अब्रॉड।
अच्छा।
फॉरेन के फॉरेन के जुरिस्डिक्शंस में, जिसको हम बोलते हैं ऑफशोर जुरिस्डिक्शंस।
कुछ एस्टिमेट है हमारे पास?
हाँ जी,
कुछ एस्टिमेट है हमारे पास कितना लाख करोड़, हजार crore?
it's in lakhs and lakhs of crore sir.
Lakhs and lakhs of crore.
हाँ, इट्स इन वो now that is a mix of business money and other avenues से पैसे गए हैं,
Personally black money also.
वो सब चीज़ें गई हैं।
हाँ।
तो जिसको हम ऑफशोर जुरिस्डिक्शंस बोलते हैं, B V I, Cayman Islands, बहुत सारे ऐसे हैं जहाँ पैसा गया है।
हम्म।
सिंपल तरीक तो इन सिंप्लीफाइड वर्ड्स वहाँ ट्रस्ट्स बना दिए जाते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स बना दिए जाते हैं corporate कि उस पैसे को फिर क्लीन अप करके या तो फिर आप वापस सिस्टम में ला सकते हैं, जो लोग कर रहे हैं। काफ़ी पैसा फॉरेन में ऐसे भी पड़ा है, प्रमोटर्स के नाम पे एसेट्स लिए हुए हैं, माइंस ली हुई है इंडोनेशिया में कुछ इंडियन प्रमोटर्स ने।
हम्म।
ऐसे बहुत बड़े प्रमोटर्स नहीं है ये, इनका टोटल डेट एक्सपोजर हज़ार करोड़ से नीचे है, लेकिन उन्होंने इन्होंने इंडोनेशिया में माइन लेके बैठे हैं।
अच्छा।
अब इसको कैसे हमको, अगर एक तो हमारे पास ऑफिशियल हमारे पास डेटा नहीं है, जो ऑफिशियली हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, तो अब इस समय आ रहा है आई थिंक इंडियन गवर्नमेंट का अब शायद अब मे बी आफ्टर द नेक्स्ट, जब आफ्टर द इलेक्शंस और whatever, whenever they can, they should think of how to extract and get our money back into our country through cross border insolvency.
हम्म। हम्म।
Cross border का ज़रूरी, मैं अब इसको कॉम्प्लिकेट नहीं करते हैं कि यहाँ की कंपनी वहाँ के सब्सिडरी में कैसे क्या होगा। सिंपल है, हमारा पैसा वहाँ घूम के बैठा हुआ है, चाहे वो किसी इंडिविजुअल के नाम पे बैठा है चाहे सब्सिडरी के नाम पे बैठा है, उसको बिल्कुल ऑलरेडी प्रावधान है, ऑलरेडी ये है कि एक, एक प्रोविजन है लॉ में, IBC में उन्होंने डाला है, लेकिन अब इस पे और काम करना होगा, इसके रेगुलेशंस लाने पड़ेंगे, वो करना होगा।
सिंपल। उसके पीछे जा सकते हैं अगर। हम्म। हम्म।
दूसरा एक एरिया जहां मुझे लगता है जब अब, अब आप इसमें बहुत एक्टिविटी देखेंगे अगले ट्वेल्व टू एटीन मंथ्स में, पर्सनल गारंटर्स की जो इंसॉल्वेंसी है, इसको अब सुप्रीम कोर्ट ने कंफर्म पहले भी कर दिया था, एक केस था ललित कुमार जैन, उन्होंने कंफर्म किया था कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। लेकिन India में देखिए जुडिशियल सिस्टम ये है कि लोग एक पॉइंट को उठाते हैं, वो बोलते हैं कि नेचुरल जस्टिस नहीं था, तो सुप्रीम कोर्ट में लेके चले जाते हैं, मैटर को पेंडिंग रहता है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी फिर से उसमें क्लैरिफिकेशन बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि पर्सनल गारंटर की इंसॉल्वेंसी प्रोसेस सही है, कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। अब इसमें अपने को देखना होगा ये क्या रिकवरीज आती हैं, क्या, क्या फीडबैक आता है प्रमोटर्स का। मैं थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक इसलिए ज़्यादा हूँ कि India में प्रमोटर सबसे ज़्यादा पैसे अपने ही किसी न किसी कैसे न कैसे फैमिली मेम्बर्स के थ्रू कहीं ना कहीं पार्क रखता है।
और ये प्रमोटर बेसिकली जो effectively owner of the company you can say.
जब owner, owner of the company, owner of the company and family, तो उनको कहीं ना कहीं अब ये लगने लगेगा कि now my family, if I may say reputation, my family's wealth is at stake, तो वहाँ पर we see a sense of, I would see, कुछ रिकवरीज आने के अच्छे चांसेस हैं।
हाँ। हम्म।
नेगेटिव साइड अगर आप पूछें कि इस लॉ में क्या है, मैं इसको नेगेटिव तो नहीं बोलूँगा, लेकिन मैं ये बोलूँगा कि ऐसे कुछ चीज़ें जहाँ इंप्रूवमेंट की बहुत ज़रूरत है। एक तो टू बिगिन विद जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले कवर किया है, जो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आपको जो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स जिन्हें हम कहते हैं, जो basically goods and services supply करते हैं, उनको कुछ, आपको कुछ ना कुछ उनको एक रिस्पेक्टफुल अमाउंट देना चाहिए। नहीं तो पाँच अगर कंपनियाँ जहाँ मैं सबसे बड़ा जो जो मेरे जो मेरे कस्टमर्स हैं, उसमें से तीन बड़े इंसॉल्वेंट हो गए और मुझे वहाँ पाँच से दस परसेंट ही मिल रहा है मेरे टोटल ड्यू का, तो मैं खुद
हम्म ये जो बेसिकली जो छोटे वेंडर्स हैं और वो सब वो ज़्यादा पिस रहे हैं।
वो पिस रहा तो वो मैं खुद इंसॉल्वेंसी में चले जाऊँगा। तो वहाँ कुछ ना कुछ एक I think government should think of some protection for them, उनको कुछ वॉइस दी जाए सीओसी में या उनके लिए कुछ एक प्रोविज़न लाया जाए। So that is something which has to be looked at. एक जो चीज़ है जो आई थिंक गवर्नमेंट अब प्लान कर भी रही है, देखिए एक बहुत ईजी क्रिटिसिज्म होते रहता है कि एनसीएलटी काम नहीं कर रही है, मेंबर्स हैं नहीं है, आई मीन केसेस सुनवाई नहीं होती है।
हम्म।
ये मैं बिल्कुल मानता हूँ कि शॉर्टेज ऑफ मेंबर्स है, सब कुछ है, लेकिन members time to time appoint भी होते हैं। जो भी हो रहा है देखिए एक सिस्टम के अंडर हो रहा है। अगर आज अगर गवर्नमेंट ये एक प्रोएक्टिव स्टेप लेती है कि बेंचेस बढ़ा दे, नंबर ऑफ जजेस बढ़ा दे एनसीएलटी में, तो काम बेटर हो सकता है। इसलिए क्योंकि विद लिमिटेड स्ट्रेंथ अगर आप इतना, आपने जो देखा है आप इतना अचीव कर सकते हैं, almost I would say thirty three thirty four thousand applications आए हैं, लगे हैं, जिसमें से आपने पच्चीस छब्बीस हज़ार तो पहले ही विड्रॉ करवा दिए, नौ लाख करोड़ सिस्टम में आ गया।
हम्म।
तो जो डेटा रिकॉर्डेड है, बहुत सारे केसेस में क्या होता है, जज सिर्फ ये रिकॉर्ड करता है matter settle between the parties, अब वो कितना सेटलमेंट हुआ वो आया ही नहीं रिकॉर्ड पे कहीं पे। तो अगर थिंक इंफ्रास्ट्रक्चर जुडिशरी की अगर बढ़ाई जाए तो that will be a big support, big help.
हम्म।
क्योंकि देखिए India में लोग लिटिगेशन करते हैं, by nature we are people who want to fight for our rights, which is right, which is absolutely fine. वो गलत वो और वो हमें छोड़ना भी नहीं चाहिए। आई थिंक इट्स टाइम कि हम वो एक कॉलोनाइज्ड माइंडसेट में नहीं काम करें कि हाँ ठीक है जो है सही है, we should fight for our rights.
सही बात।
तो अगर मुझे लगता है एंटाइटलमेंट है, मैं तो जाऊँगा एनसीएलटी में अपने प्रोसीजर में अपना हक भी मांगूँगा, जो भी मैं जो भी स्टेक होल्डर हूँ, तो उतने बेंचेस भी होने चाहिए।
हम्म।
आज क्यों इतनी लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं कि सर 330 दिन के का प्रोविज़न है, या तो 500 दिन लग रहे हैं, 600 दिन लग रहे हैं, जो कि फैक्ट है, 500 दिन लग रहे हैं। लेकिन पहले सर आप पहले पहले 10 साल 15 साल लगते थे, आप वो क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहे हैं, तो 10-15 साल इज़ फाइन, लेकिन जहाँ 2 साल लग रहे हैं उस
हाँ लेकिन पहले तो था ही नहीं ना। एग्जैक्टली हाँ। क्योंकि वो बेंचमार्क आपने 330 दिन का कर दिया तो उनको 500 में दिक्कत हो रही है। जब 10 साल था तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था।
500 में इसलिए क्योंकि पहले बेंचमार्क ही नहीं था ना। और 330 देखिए, क्योंकि 330 है तो काम हमारा 500 से 600 दिन में हो रहा है।
एग्जैक्टली
अगर आप उसको लेट्स से आप उसको कन्वीनियंटली सपोज़ दो साल कर देंगे तो फिर ऑटोमेटिकली साढ़े तीन चार साल चला जाएगा।
बिल्कुल।
और कुछ प्रोसेसेस हैं जो पाँच साल भी चले हैं, चार साल भी चले हैं, वो क्यों चले हैं? एक तो देखिए बीच में कोविड आ गया तो डेढ़ दो साल बहुत इम्पैक्ट हुआ।
हम्म।
आई मीन 2020 और 21 सब जानते हैं टफ ईयर्स थे। On off on off system अब हियरिंग चालू होते थे, फिर फिर दो महीने का लॉकडाउन, फिर हियरिंग चालू होते थे, वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग आई, ये सब हुआ। तो दो साल तो हमें काइंड ऑफ एक तरीके से इसको हम निकालना ही पड़ेगा। उसके आप आगे और पीछे देखें तो इफेक्टिवली काफ़ी मैटर्स हैं जो हाँ चले हैं, तीन साढ़े तीन साल चले हैं। वो इसलिए क्योंकि एक जो इंसॉल्वेंसी का जो प्रोसेस जो हम बोल बात कर रहे थे, कंपनी को रेजोल्यूशन करना है, तो हमने ये देखा है बहुत सारे में, इंक्लूडिंग आप I think I think if I am not wrong आप भूषण स्टील में भी वो हुआ है, if I am not wrong वो एस आर स्टील में भी हुआ है, एस आर स्टील में डेफिनेटली हुआ है कि प्रमोटर ने, एस आर स्टील में मुझे जहाँ तक याद है प्रमोटर ने कुछ फिफ्टी थाउजेंड करोड़ प्लस का, फिफ्टी फोर थाउजेंड करोड़ का बिड रखा लास्ट में एक company through I think a company called New Metal against Arcelor Mittal, और वो लास्ट तक लड़े, लेकिन कंपनी आर्सेलर मित्तल को दी गई।
हम्म। अच्छा। हम्म।
अब इसमें दो तीन चीज़ें हैं, मैंने ये एग्जाम्पल इसलिए लिया। एक तो ये कि प्रमोटर आप देख रहे हैं लास्ट में भी आके पैसा देना चाहता है, मतलब they want to fight, they litigate and they litigate like like there is no end tomorrow, there is no कोई एंड नहीं है इसका।
बट एंड में वो लेना भी चाहते हैं वापस कंपनी।
वो लेना भी चाहते, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो अटैचमेंट भी है। तो आप जो एक जो क्रिटिसिज्म होता है डिले इन द प्रोसेस, उसके कुछ काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सबको लेनी पड़ेगी एज स्टेक होल्डर्स। हमारी टेंडेंसी है, हमारा नेचर है लिटिगेट करने का। तो आप कैसे लोग, कैन दी एनसीएलटी, अच्छा will will it become okay if the NCLT on day one start dismissing all application saying तुम तो आए हो गलत, दो लाख रुपए फाइन, फिर आप बोलेंगे नेचुरल जस्टिस नहीं है। तो हाँ ठीक है,
पर इसमें तो कहीं ना कहीं वही बैलेंस वाली बात है ना कि अगर एक हमारा ये भी होता है कि अच्छा अब लोकल कोर्ट में हो गया, अब मैं हाई कोर्ट जाऊंगा, हाई कोर्ट में भी मेरे अगेंस्ट आया तो मैं सुप्रीम कोर्ट में जाऊंगा। तो ये कहीं ना कहीं वही लग रहा है कि जितना हो सके उतना लिटिगेशन तक रुको, अगर नहीं हो पा रहा है तो फिर लास्ट में फिर से ट्राई करो <laughs> अपने पैसे देके। लेकिन ये वही एक नेचर वाली बात है।
ये भी है। और लेकिन इसमें एक चीज़ हुई है, इसमें देखिए इन्होंने फॉर वॉट एवर रीजंस, मैं ये नहीं चाहूँगा कि गुड या बैड, वो मेरा एक पर्सनल राय कुछ और है उसमें, लेकिन उन्होंने पूरा हाई कोर्ट को, सिविल कोर्ट्स को सिस्टम से निकाल दिया है।
हम्म।
एन सी एल टी है, उसके ऊपर अपेलेट N C L A T है, उसके बाद वो सीधा सुप्रीम कोर्ट है। तो टेक्निकली आइडिया यही था कि इसको हम थोड़ा प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन करके वो टिपिकल लीगल जुडिशियल प्रोसेस में नहीं डाले जहाँ सालों साल लगे। समय लग रहा है, लेकिन आई थिंक लोगों को ये भी असेस करना चाहिए खुद कि क्या हम लिटिगेट, आज कोई भी हो, Will I not और will you not litigate?
हम्म।
अगर आपका पाँच लाख दस लाख का भी स्टेक है वहाँ पे, आप एक एप्लीकेशन तो डालेंगे कि सर मेरी भी सुनवाई हो, कम से कम मुझे भी तो कुछ मिले इस प्रोसेस में। तो I think you know people are not wrong in going to the court. अब हाँ, फ्रिवलेस लिटिगेशन बहुत होता है, उसको अब धीरे धीरे एन सी एल टीज़ ने चालू कर दिया है, पेनल्टीज लगाना, गलत एप्लीकेशंस पे इम्पोज, कॉस्ट इम्पोज करना, तो ये सब चीज़ें हो रही है जुडिशरी में। I would say to some extent एक तरह का बदलाव आ रहा है, रिफॉर्म आ रहा है, तो समय लगेगा। सी फ्रॉम नो वेयर हमने छः साल में एक इकोसिस्टम,
नहीं, उससे लेके ये इस रिजीम तक आने में इट्स अ ह्यूज ट्रांसफॉर्मेशन, ये तो इसमें तो कोई शक नहीं है। ये तो I mean यहाँ से अब तो इंक्रीमेंटल रिफॉर्म ही बचा है ना, इसके बाद तो जो मेजर ट्रांसफॉर्मेशन है वो तो हो गया।
it's huge, it's
अब now you can keep improving, keep iterating and वो तो इम्प्रूवमेंट तो कभी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन मैं इसमें ये पूछना चाहता हूँ कि जैसे ट्राइब्यूनल सिस्टम वाला जो प्रोसीजर हमने चला दिया है कि एक पैरेलल जुडिशियल सिस्टम हमने खड़ा कर दिया है, जैसे एनसीएलटी की आपने बात की, which is working fine if we fill the all the gaps and infrastructure provide कर दें, कोर्ट्स और बना दें और उनका जो वैकेंसीज हैं वो और भर दें और जितने ज़्यादा हम स्टाफ क्रिएट कर सकें वो हेल्प के लिए वो कर दें, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर अगर एफिशिएंटली क्रिएट हो जाए तो it will be very good. अब ठीक है, उसके क्रिटिसिज्म हो सकते हैं कि हमने एक जुगाड़ निकाल दिया कि ये कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स थे existing high court supreme court वाले स्ट्रक्चर में, तो एक पैरेलल इसको सोल्व करने के लिए ट्राइब्यूनल सिस्टम है। मैं ये ट्रेंड ज़्यादा देख रहा हूँ कि हर चीज़ के लिए अब आजकल ट्राइब्यूनल हो गया, ये हो गया, तो और भी कुछ सिविल केसेस भी हैं, एजुकेशन रिलेटेड है तो उसका ट्राइब्यूनल बना दिया जुगाड़ के लिए हम, क्योंकि मेन स्ट्रीम जुडिशरी में रिफॉर्म करना is very tough, so you create a parallel system. अगर ये सक्सेसफुल होता है ये मॉडल, विच सीम्स की सक्सेसफुल होने के कगार पे है, तो क्या हम इसको कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट्स के लिए भी एक अलग ट्राइब्यूनल सिस्टम क्रिएट करने के लिए इंस्पायर हो सकते हैं? क्या एक वो रूम क्रिएट हो सकता है? क्योंकि सबसे बड़ी जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में प्रॉब्लम है वो हमारी कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट्स की है। कोर्ट्स में के उस पर जुडिशरी सिस्टम पे आप देखें तो हमारा सबसे मतलब एक सौ पैंसठ एक सौ पचहत्तर रैंक रहता है हमेशा, जो हमारी ओवरऑल रैंक को ड्रैग करता रहता है। तो क्या एक tribunal system for ease of doing business for contract enforcement, क्या हम वो एक फ्यूचर में देख सकते हैं कि क्या उसका सॉल्यूशन भी एक ट्राइब्यूनल से हम कर पाएंगे आगे?
यहाँ मेरी सोच थोड़ी डिफरेंट है आप आ, इस, इस मुद्दे पे। पहली बात तो ये कि ट्राइब्यूनलाइजेशन क्या ये सक्सेसफुल है या नहीं, डिबेटेबल टॉपिक है सर, बहुत डिबेटेबल टॉपिक है, कंट्रोवर्शियल टॉपिक भी है, लेकिन मेरी पर्सनल राय है, ये बहुत पर्सनल है, कहीं ना कहीं मैं मुझे लगता है कि हम हर चीज़ को जो ट्राइब्यूनलाइजेशन कर रहे हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी बात नहीं है। Mainstream judiciary is mainstream judiciary. Tribunalisation के कुछ अपने चैलेंजेस, अपने पिटफॉल्स होते हैं। uh, मैं उसमें वो एक that that can be a subject for a different podcast, मैं उसमें अभी नहीं अभी जाऊँगा।
बट आपको नहीं लगता कि अगर स्पेशलाइजेशन हो जाए, जो जजेस हैं वो अगर मतलब they are expert on business and all these matters, तो एक बेटर होगा। We can create a different qualification itself for.
I agree with you, लेकिन आज आप अगर देखें India में there is a law called the commercial courts act, शायद आपको पता है या नहीं, शायद नहीं मालूम हो।
Hmm.
तो commercial courts act में एनफोर्समेंट वगैरह टाइप की जो इश्यूज़ हैं, commercial disputes जिसे हम कहते हैं, इस पर बहुत एम्फोसिस है, बहुत इंपॉर्टेंस दी जा रही है। एक टाइम बाउंड तरीके से चीज़ों को डिसाइड किया जा रहा है। arbitration में India में बहुत आगे चीज़ें बढ़ रही हैं,
Hmm.
टाइम्स टाइमली अमेंडमेंट्स लाए जा रहे हैं जहां आपको arbitration को कंप्लीट करना है within a twelve month time frame, नहीं होता है तो आपको मैक्सिमम छः महीने का एक्सटेंशन मिलेगा, so on and so forth. So high court and mainstream judiciary I believe is also getting reformed, is doing well. हाँ, मैं मानता हूँ कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के इंडेक्स में enforcement of contracts is somewhere down, मुझे एग्जैक्ट नंबर्स मालूम नहीं है, हम धीरे धीरे इंप्रूव कर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल तो खैर we come a long way, if I am not wrong. हम हम कुछ 140 150 पे थे, अब 60 या 50 पे आ चुके हैं।
Overall तो या बट
ओवरऑल तो we done very very well, but enforcement of contracts पे इसका मेरा काउंटर पॉइंट ये होगा, इसमें मेरी मेरी सोच है, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है, देख एक एक ट्राइब्यूनल वैसा किया जा सकता है, लेकिन मेन स्ट्रीम जुडिशरी में ही अब जो हो रहा है already, there are something called the commercial courts. तो हाई कोर्ट्स में जहाँ ओरिजिनल जूरिस्डिक्शन है या लोअर कोर्ट्स में जहाँ नहीं है, वहाँ commercial बेंचेस को एस्टैब्लिश किया जा रहा है, जहाँ जो जजेस होते हैं वो जनरली बाहर से उन्होंने मतलब जो, जो एडवोकेट्स होते हैं बाहर से वो पिकअप करते हैं, या कई बार ऐसे कोई जिनका जिनका थोड़ा commercial bent of mind है, जो समझते हैं कि बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट की क्या रेलेवेंस है, क्यों इसमें टाइम बाउंड है, क्यों इंपॉर्टेंस है, तो वैसे जजेस को वैसे they are handling those portfolios and they are doing a good job.
which is also good. या या या
तो जब वो हो रहा है तो उस उस चीज़ को हम ट्राइब्यूनल्स में लेके आए, मुझे थोड़ा
बेसिकली मेन स्ट्रीम ब्यूरोक्रेसी में ही आके आप at the high court level you are bifurcating and creating, वो अच्छा है।
we are we are we are वो हो रहा है, वो हो रहा है, वो हो there are there are commercial court specific commercial benches in the high courts which are listening only to commercial matters.
hmm
तो अगर तीस कोर्ट हॉल हैं या समझ लो आपके पचास जज बैठ रहे हैं, तो उसमें से दो court which is equal to three और फोर जजेस depending on a case to case whatever, या दो या तीन कोर्ट सिर्फ commercial मैटर्स ही हियर कर रहे हैं, arbitration, enforcement of contracts, commercial disputes, उनमें आपके फिर वो फैमिली मैटर्स, सक्सेशन मैटर्स वो नहीं सुने जा रहे, वहाँ लिस्ट ही नहीं होते हैं।
हम्म best.
तो that has been very clearly सेग्रीगेटेड। तो वहाँ पर काफ़ी अच्छा काम हुआ है। और कमर्शियल कोर्ट्स एक्ट की भी इफ अगर आप पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह, वो भी इसी गवर्नमेंट की एक वन ऑफ द इनिशिएटिव्स है, उसका भी अगर आप देखें ओवरऑल डेटा, उसमें डेटा उतना ईजिली अवेलेबल नहीं है, but it is reasonably good.
हम्म। फिर तो मैं ये कहूँगा कि एनसीएलटी को भी उसी के अंडर में लेके आ जाना चाहिए, हाई कोर्ट के, जैसे आपने कहा ना दो कोर्ट ऐसे एस्टेब्लिश कर दिया, तो within the high court itself you bring it.
इसकी एक, इसकी देखिए एक बात चल रही है अभी, there are, there are some discussions जो हमने एटलीस्ट जो कुछ हद तक डिस्कोर्स सुना है। एक राय ये है कि जो IBC के मैटर्स हैं उनको एनसीएलटी में रखा जाए और कंपनीज एक्ट के जो मैटर्स हैं, पहले जो होते थे ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट, जो एक ईजी एग्जाम्पल लोगों को समझने के लिए मैकडोनल्ड्स का केस हुआ था, या फिर जो साइरस मिस्त्री और टाटा वाला केस हुआ था जहाँ एक ग्रुप में ही इंटरनल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लड़ रहे होते हैं या शेयर होल्डर्स लड़ रहे हैं ट्रस्ट को लेके, या जो भी इनएफिशिएंसी मिसमैनेजमेंट के मैटर्स जो होते हैं जिसको हम ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट कहते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो कंपनीज एक्ट के मैटर्स में ये बात चल रही है कि इसको हाई कोर्ट में वापस लाया जाए ताकि NCLT can be a dedicated bankruptcy court, it can be only for that. और यू नेवर नो, समय के साथ हो सकता है आज से कुछ साल बाद हो सकता है इन चीज़ों को भी हाई कोर्ट में लाके डेडिकेटेड कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी बेंचेस हो सकता है एस्टैब्लिश हो जाए।
बिल्कुल।
We don't know, let's see, वो समय बताएगा आगे जाके कैसे है। इमीडिएटली आई थिंक हमें जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है ट्राइब्यूनल का, उसमें थोड़े अगर हम गैप्स फिल कर दें, स्पेशली मेंबर्स की जो शॉर्टेज है, सपोर्ट स्ट्रेंथ की जो आपने मेंशन किया वो कर दें। बट हाँ, इस, इसको अभी हाई कोर्ट में लाना I am not very sure, but कुछ इसके एस्पेक्ट्स कंपनी लॉ मैटर्स को उसको हाई कोर्ट में ऑलरेडी लाने की बात चल रही है।
लास्ट में सर मैं ये पूछना चाहूँगा कि जो रेजोल्यूशंस हुए हैं उनका ओवरऑल क्या इम्पैक्ट, अगर आपके पास कोई डेटा हो तो अगर आप बता सकें।
बिल्कुल, आई आई एम अहमदाबाद ने एक, एक रिपोर्ट, एक रिसर्च की है, sometime if I am not wrong in July August 2023, recent report ही है, जिसमें बहुत इंटरेस्टिंगली जिन कंपनीज के रेजोल्यूशन को 3 साल का पीरियड हो गया है वहाँ बहुत कुछ इंटरेस्टिंग डेटा निकल के सामने आए हैं। वैसे तो बहुत सारी एस्पेक्ट्स हैं, लेकिन मैं 4-5 क्रूशियल एस्पेक्ट्स आपके सामने रखूँगा जो आई थिंक, uh, ऑडियंस को समझ में भी आएगा और समझ में आएगा कि IBC कैसे, uh, एक लार्जर लेवल पे इम्पैक्ट कर रहा है। Average sales of the companies which were, uh, which underwent the process and after 3 years when they were checked, 76% ऊपर गई है।
अच्छा।
नेट मार्जिन अभी भी नेगेटिव है, लेकिन companies have broken even, break even पे आ गई हैं। दूसरा अगर आप देखें एम्प्लॉय कॉस्ट के एक्सपेंडिचर्स 50% से ऊपर चले गए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
आप एम्प्लॉयज़ पे खर्च कर रहे हैं, इसका मतलब आपके उसका एक, एक अलग ही लेवल पे उसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट, सोशल इम्पैक्ट हो रहा है। तीसरा ये है कि जो एसेट वैल्यू है, जो एवरेज एसेट वैल्यू थी, that has gone up by 50%, which is again something very good कि कंपनी को पहले लोग वैसे ही सोच रहे थे दिवालिया है क्या कुछ, you नो व्हाट एवर, कंपनी में कोई सेंस नहीं है, लेकिन उसी मशीनरी को आपने थोड़ा सा I would say wear and tear को ठीक किया, आपने कुछ सुधारा, कुछ उसमें वैल्यू ऐड लाए, तो asset average value has gone up by 50%।
हम्म।
Capital expenditure has gone up by 130%।
Which means which means कि आपकी आप बैलेंस शीट जो है वहाँ टेंजिबल एसेट्स दिखेंगे।
Which is great. New creations.
जॉब क्रिएशन आपको जॉब क्रिएशन इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन उसका जो साइकिल पूरा होता है कि आप जब ऑब्वियसली 130 परसेंट कैपेक्स कर रहे हैं तो आप स्टील भी ले रहे हैं सीमेंट भी ले रहे हैं, सारी चीज़ें प्रोक्योर कर रहे हैं।
The overall worth of the company is also increasing.
Overall worth of the company and पूरा साइकिल चक चक्का बहुत बेटर चल रहा है। लिस्टेड कंपनीज का बहुत ही इंटरेस्टिंग ये है मार्केट कैपिटलाइजेशन जो थी दो लाख करोड़ से अब छः लाख करोड़ पे आ गई है, जिस कंपनीज का रेजोल्यूशन हुआ तीन साल के बाद।
Hmm.
और देन और भी चीज़ें हैं जैसे कि आपका जो कासा रेशियो जिसे हम बोलते हैं कि average asset is to liability asset is to liability ratio liquidity इन सब चीज़ों में in all these parameters the companies are actually doing quite well.
Hmm. Hmm.
तो resolution के बाद actually the companies are performing well. Management most of the companies में दूसरे मैनेजमेंट है, नई मैनेजमेंट है, एक्सेप्ट कुछ एमएसएमईज हैं जहाँ मैनेजमेंट सेम अगर हो सकते हैं। So this is also been a huge benefit जो ये लेटेस्ट रिसर्च ये रिपोर्ट आई है सामने, इससे हम ये डेफिनेटली एक तरह का एक, एक और और this is an independent report by an independent very very I would say highly respected organisation.
Hmm.
तो इससे क्लियर होता है कि पोस्ट रेजोल्यूशन कंपनीज का एक फ़ायदा हुआ है जिसका I would say largely economy में और सोसाइटी पे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है।
चलिए सर, काफ़ी डिटेल में आपने हमसे बातचीत की और इतने अच्छे से समझाया केसेस को लेके। आई होप कि बहुत सारे जो लोग जिनको IBC के बारे में इतनी नॉलेज नहीं थी इन डेप्थ, उनको कुछ ना कुछ इनका इन्फॉर्मेशन बढ़ा होगा। Thank you so much for educating us. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। धन्यवाद sir।
Thank you very much, thank you for having me, मुझे बहुत अच्छा लगा।
नमस्ते।
Thank you so much.